हेलो एवरीवन, नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi में। मैं इस लेट नाइट क्लास में आप सबका वेलकम करता हूं। आज सोचा थोड़ा सा कि हमारे UPSC के Aspirants हैं, उनको रात भर नींद नहीं आती और वो डेली मैसेज करते हैं व्हाट्सएप पर मेरे मैनेजर को कि सर रात में नींद नहीं आती, क्या करें, है ना, नींद की बड़ी समस्या, नींद कैसे लाएं। तो मैंने सोचा क्यों ना चलो आपको नींद नहीं आती, नींद आने का उपाय तो मेरे पास नहीं है, लेकिन जो नींद नहीं आती और जो समय आप वेस्ट करते हो थोड़ा सा उसको यूटिलाइज करा दिया जाए, थोड़ा सा बेनिफिट करा दिया जाए और आप पढ़ लें, तो आपके लिए क्लास लेकर के आ गए हैं। तो मैं भी देखते हैं कि किस तरीके से रिस्पॉन्स रहता है, उसके हिसाब से आगे की क्लासेस को भी डिसाइड करेंगे कि क्या लेट नाइट में भी आपके लिए कोई क्लास ऑर्गेनाइज कराई जा सकती है या नहीं। ठीक, तो लाइक शेयर करते हुए आ जाइए सभी लोग, एक बार फैलाओ जरा कि रात में एक बजे क्लास शुरू हुई है, तीन चार बजे तक चलेगी, तो सुबह सुबह आधी रात और सुबह तक आप हम सब बने रहेंगे। जो नए दोस्त आते हैं, जो मेरे बारे में नहीं जानते, मेरा नाम Lalit Yadav है और मैंने डबल एम ए किया है लोक प्रशासन राजनीति विज्ञान से, B Ed C TET qualify है, गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ एम ए में, मास्टर्स में, और एम फिल किया है, एम फिल में गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूँ, नेट जे आर एफ कम छः बार कम क्वालिफाइड है, पिछले पाँच साल से टीचिंग का काम कर रहा हूँ। आप अगर इंडिया के टॉप एजुकेटर से पढ़ना चाहते हैं, बिल्कुल बेसिक टू एडवांस, और आप चाहते हैं कि आपको बहुत अच्छे से कोई पूरा का पूरा syllabus एकदम ऐसे वे में कराए कि आपका रिजल्ट हो जाए, तो आप अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, जहां पर आपको सौ से भी ज्यादा टीचर्स एक ही प्लेटफॉर्म पर पढ़ाते हुए मिलेंगे और सभी टीचर बेस्ट हैं, बहुत अपने अपने एरिया के बेस्ट टीचर्स, इन सभी की क्लासेस आपको मिल जाएंगी और आप सबकी क्लास देख सकते हैं एक ही एडमिशन से। और अभी बहुत सारे ऑफर्स भी आपके साथ चले हुए हैं कि आप एक साल का कोर्स लेते हैं तो अगले साल के मेंस तक वैलिड रहेगा, दो साल का कोर्स लेते हैं तो तीसरा साल फ्री मिलता है, तीसरे साल का लेते हैं तो चौथा साल फ्री मिलता है, सारे नोट्स आपको मिलते हैं, हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल, ठीक है, सारी टेस्ट सीरीज आपको मिलती हैं, प्री की टेस्ट सीरीज भी, मेंस में जीएस की टेस्ट सीरीज भी और ऑप्शनल की टेस्ट सीरीज भी, सब आपको फ्री मिलेगा। ये फीस है केवल, ध्यान रखिए, कॉम्बो कोर्स प्लस की बात कर रहा हूं मैं, जिसमें जीएस और ऑप्शनल दोनों हैं, तो बहुत अच्छा डिस्काउंट अनअकैडमी की तरफ से आपके लिए चला गया है। तो ये एक साल, दो साल और तीन साल की फीस है। कभी भी कोशिश करना है, लेना है तो दो साल का ही लेना, दो साल से कम मत लेना, कोई फायदा नहीं है। मिनिमम दो साल, नहीं तो तीन साल, वो बेनिफिशियल है क्योंकि फीस में भी ज्यादा फर्क नहीं होता है। ये कोड लगाना L Y L I V E, जब भी कोर्स ज्वाइन करेंगे तो फीस में डिस्काउंट के लिए कोड लगाना पड़ता है, तो वो कोड यही कोड होना चाहिए, एल वाई लाइव, याद रखिएगा, L Y L I V E, यही कोड हो, इसको अप्लाई कर देना, फीस में डिस्काउंट और पर्सनल गाइडेंस दोनों आपको रेगुलर यहां पर मिल जाएगी, ठीक है। और मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली ही गाइड करता हूँ, वन ऑन वन गाइड करता हूँ। आप जब भी कॉल करेंगे आपकी डायरेक्ट बातचीत मेरे से ही होगी। तो टेलीग्राम चैनल के थ्रू आप मेरे से जुड़ सकते हैं, मेरी पर्सनल डिटेल्स वहां पर मिल जाएंगी। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, अनअकैडमी का ऑफिशियल चैनल है। नए ऑप्शनल 18 तारीख से स्टार्ट हो रहे हैं, बहुत बेहतरीन बेहतरीन आपको सभी का एक्सेस मिलता है आप जब भी ज्वाइन करते हैं। 20 बुक का सेट अनअकैडमी आपके घर पर प्रोवाइड करता है। जब आप कोर्स ज्वाइन करते हैं अनअकैडमी पर UPSC का, तो सारी किताबें घर पर आ जाती हैं। उसके अलावा आपको कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं। उन किताबों में सब कंप्लीट syllabus, 100% syllabus को कवरेज करके अपडेट करके उनको बनाया गया है। हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। आप लोन भी ले सकते हैं, एजुकेशन लोन, अगर आप वन टाइम पेमेंट नहीं करना चाहते और आप चाहते हैं कि मंथली पेमेंट करें ईएमआई में, किस्तों में, तो क्रेडिट कार्ड का ऑप्शन तो आपके पास होता ही है, उससे आप ईएमआई बना सकते हैं। अगर वो नहीं है तो आप लोन ले सकते हैं, एजुकेशन लोन अनअकैडमी से, उसमें भी महीने महीने करके आपकी पेमेंट हो जाती है। तो लोन का प्रोसेस और उसके बारे में और जानकारी चाहिए तो आप मेरे को टेलीग्राम चैनल के थ्रू, वहां पर मेरी पर्सनल डिटेल्स मिलेंगी, उससे कॉल कर लीजिएगा, मैं आपको उसमें गाइड कर दूंगा, हेल्प कर दूंगा, ठीक है। टेलीग्राम चैनल का नाम है unacademy Lalit Yadav की पाठशाला, या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी लोन का फॉर्म है, उसको भर देना। उसमें अगर लोन चाहिए तो ये कोड जरूर डालना, L Y L I V E, teacher के नाम में मेरा नाम यानी कि Lalit Yadav और कोड में एल वाई लाइव, ये डालना, आपको लोन अनअकैडमी से मिल जाएगा। वो कॉल कर लेंगे, कॉल करके आपको सारे प्रोसेस समझा देंगे। जब भी आए कॉल उनको बोलना कि यही कोड लगाना है, एल वाई लाइव, ठीक। हर संडे को अनअकैडमी का कॉम्बैट होता है, जिसको प्ले करके आप इनाम जीत सकते हैं। और जो अभ्यर्थी, जो स्टूडेंट जो फीस पे नहीं कर सकते हैं, जो बार बार उनको लगता है कि भाई हम फीस पे करके सब्सक्रिप्शन नहीं ले सकते, तो आप सभी के लिए है स्कॉलरशिप टेस्ट, आप दीजिए संडे को, इस कोड के साथ दीजिएगा। ये कोड लगाने से फ्री हो जाएगा, ये L Y L I V E, इसको अप्लाई कीजिएगा तो फ्री में हर संडे को 11 बजे टेस्ट दीजिए। अगर आप टॉप 3 में रहे तो आपके पूरा का पूरा एक साल का कोर्स फ्री मिलेगा। टॉप 10 में रहे तो 75% स्कॉलरशिप, टॉप 50 के लिए 50% स्कॉलरशिप है ना, उसके बाद वाले 50 के लिए 25% स्कॉलरशिप, और भी बहुत सारे आईपैड, आईपैड मिनी मिलेगा, एप्पल एयरपोर्ट मिलेंगे, स्पीकर, कई सारे प्राइज है। तो जीतिए, करिए, टैलेंट दिखाइए, ठीक है। चलिए, अभी प्रीलिम्स का माहौल है तो 10 अक्टूबर को प्रीलिम्स है, तो प्रीलिम्स के लिए 2 महीने का स्पेशल ऑफर अनअकैडमी आपके लिए लेकर के आए हैं। आप ये एल वाई लाइव कोड लगा करके 2 महीने का कोर्स केवल 13,500 रुपए में ज्वाइन कर सकते हैं। कंप्लीट क्रैश कोर्स है, प्री की कंप्लीट रिवीजन, कंप्लीट तैयारी हो जाएगी 18 तारीख से, यानी कि आज से ही ये क्लास स्टार्ट है। तमिल के बैच भी अवेलेबल हैं और नए बैच जो है 18 अगस्त से, यानी कि आज से ही प्रारंभ होने वाले हैं। हिंदी इंग्लिश बाइलिंगुअल आप ज्वाइन करेंगे तो बहुत बेहतरीन टीचर्स की क्लासेस आपको मिल जाएंगी। अनअकैडमी पर स्पेशल क्लासेस भी होती हैं और उन स्पेशल क्लासेस में आपको टीचर से direct on the spot question पूछने का मौका मिलता है, पोल में आंसर देने का मौका मिलता है, अपनी रैंकिंग जानने का मौका मिलता है।
तो ये फ्री क्लास होती है अनअकैडमी के ऐप पर। इन फ्री क्लासेस को भी इस कोड के साथ ज्वाइन कर सकते हैं, L Y L I V E. Referral code मांगेगा जब भी अनअकैडमी की फ्री क्लास ओपन करोगे तो ये कोड लगा करके उनको ओपन करना है, एल वाई लाइव। इसको लगाओगे, फ्री क्लासेस जो है आप देख पाओगे। मैंने भी करा रखी है। इसके लिए करना क्या होगा, आपको अनअकैडमी का लर्निंग ऐप इंस्टॉल करना है मोबाइल में, UPSC CSE का गोल सेलेक्ट करना है और ग्रीन कलर में ना गेट सब्सक्रिप्शन ऐसे आएगा हरे रंग में, उस पर टच कर देना है। तो आपके सामने ये फीस का स्ट्रक्चर खुल करके आ जाएगा जो कि जीएस जीएस का रहेगा। ऑप्शनल इसमें ऐड करेंगे, ऑप्शनल ऐड करने का ऑप्शन आएगा, फिर वो कॉम्बो कोर्स बन जाएगा। दो तरीके के कोर्स हैं अनअकैडमी पर, एक आइकॉनिक और एक प्लस। अगर आप ज्वाइन करते हैं तो इन दोनों में सारी चीजें सेम है, दो चीजों को अलावा। जैसे आइकॉनिक का कोर्स है उसमें अनअकैडमी आपको एक मेंटर प्रोवाइड करती है जो आपको पर्सनली गाइड करता है, ठीक है। साथ ही आपको आंसर राइटिंग की फैसिलिटी मिलती है जिसमें आप बहुत बेहतर नंबर स्कोर कर पाओगे उसकी मदद से मेंस में, क्योंकि मेंस में सारा का सारा खेल आंसर राइटिंग का ही है, लिखने का ही है। वो स्कोर करोगे तो अच्छा नंबर मिलेगा, अच्छा नंबर मिलेगा तो रैंक अच्छा आएगा, अच्छा रैंक आएगा तो एग्जाम क्रैक होगा। तो आइकॉनिक में फैसिलिटी है। हाँ, आपको डिस्काउंट चाहिए टेन परसेंट और पर्सनल मेंटरशिप टीचर की चाहिए, मेरे से चाहिए, आप चाहते हैं कि डायरेक्ट टीचर ही आपसे जुड़े, वो ही आपको गाइड करे, डायरेक्ट बात हो, क्योंकि मैं अपने सारे स्टूडेंट से बात करता हूं, खुद बात करता हूं। मैनेजर मेरे भी हैं लेकिन वो आपको केवल रिप्लाई करते हैं व्हाट्सएप और टेलीग्राम पर मैसेजेस का या पीडीएफ का, लेकिन जब कॉल करते हैं तो डायरेक्ट बात मेरे से ही होती है। अगर आप वो चाहते हैं तो ये कोड लगाइएगा एल वाई लाइव। इस रेफरल कोड को यहां पर नीचे लगाया जाता है, इससे फीस में डिस्काउंट होता है और पर्सनल गाइडेंस दो चीज मिलती है। तो कोड याद रखिएगा L Y L I V E, यही रेफरल कोड अप्लाई करते हुए कोर्स को ज्वाइन करना है अनअकैडमी पर, ठीक है। ऑप्शनल कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं एल वाई लाइव कोड के साथ, तो उसमें भी आपको डिस्काउंट मिल जाएगा। अगर आप चाहते हैं कि अलग से केवल ऑप्शनल पढ़ना चाहते हैं तो वो भी ज्वाइन कर सकते हैं। ये मेरे कोर्सेज हैं अनअकैडमी पर, तो ये कोड याद रखिएगा L Y L I V E, इसको जरूर अप्लाई करना है। सफलता का कोड है, डिस्काउंट और पर्सनल गाइडेंस दोनों मिलेंगे। चलिए जी, तो केंद्र शासित प्रदेश इसको देख लेते हैं, चैप्टर नंबर फोर्टी, ठीक है, चैप्टर नंबर चालीस। तो हाउस द जोश, कैसे जोश है भैया आप लोगों का जोश बताएं जरा। आपसे बिल्कुल जो भी सवाल जवाब है, आप सभी के सवाल जवाब बिल्कुल लास्ट में मैं लूंगा। आपका कोई भी क्वेश्चन हो आप मेरे से पूछ सकते हैं क्लास के एंड में। लाइक शेयर करते हुए आ जाइए आप सभी लोग क्लास को, ठीक है, लाइक शेयर करते हुए आ जाइए, जुड़े रहिए और अपने सारे दोस्तों को भी बताइए कि भाई लेट नाइट की रात की क्लास आप सब लोगों के लिए स्टार्ट हो गई है।
तो जोश अभी हाई जोश दिखाया है कि नहीं दिखाया? गायब हो गया जोश। अरे यूपीएससी एस्पिरेंट हो, जोश होना चाहिए, हाई जोश होना चाहिए, लगातार बने रहना चाहिए। चलिए, जब केंद्र शासित प्रदेश ये चैप्टर इसको देखते हैं, जब भी हम Union Territories की बात करते हैं ना, तो इंडिया के अंदर आप इंडिया के पूरे के पूरे स्ट्रक्चर को, उसको हम बेसिकली तीन भाग में डिवाइड करते हैं, ठीक है। अगर उसको देखोगे तो जब आर्टिकल वन जो है, संविधान के अनुच्छेद एक में भारत का राज्य क्षेत्र तीन श्रेणियों में बांटा गया है। पहला राज्य क्षेत्र, दूसरा केंद्र शासित प्रदेश और तीसरा ऐसे अन्य राज्य क्षेत्र जो भारत सरकार द्वारा किसी भी समय अर्जित किए जाएं। तो जो राज्य हैं उनके पास कुछ स्वायत्तता होती है, कुछ इंडिपेंडेंस होता है, कुछ आजादी होती है। तो वो जैसे संविधान की एक अनुसूची है जिसको हम सातवीं अनुसूची बोलते हैं, उस सातवीं अनुसूची के तहत केंद्र और राज्यों के संबंध डिसाइड किए जाते हैं। राज्यों को विधायी शक्तियां, थोड़े से कार्यकारी शक्तियां अलग से मिलती है केंद्र से हट करके। लेकिन जो Union Territories हैं, केंद्र शासित प्रदेश जो हैं, ये ऐसे प्रदेश हैं जो सीधे के सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में आते हैं। अब इस बुक में करेक्ट कर लीजिए, ठीक है, m laxmikant की बुक है, इसको थोड़ा सा अपडेट कर लेते हैं क्योंकि पुरानी है तो उस समय थोड़ा सा इसमें अपडेशन नहीं है। इसके अंदर लिखा गया है कि वर्तमान में उनतीस राज्य और सात केंद्र शासित प्रदेश, इनको काट करके करेक्ट कर लीजिए, अट्ठाईस राज्य और आठ केंद्र शासित प्रदेश, ठीक है। ये हमारे वर्तमान समय में अगर हम स्ट्रक्चर देखें भारत में केंद्र शासित प्रदेशों का तो है, क्योंकि बुक थोड़ा सा पुरानी है, पुराने टाइम में पब्लिश हुई है। उसके बाद हम देखते हैं कि जम्मू कश्मीर का विभाजन हो जाता है। जम्मू कश्मीर का विभाजन होने से दो केंद्र शासित प्रदेश नए बन जाते हैं। तो दो केंद्र शासित प्रदेश बनने से कुल केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या नौ हो जाती है, राज्यों की संख्या अट्ठाईस हो जाती है। लेकिन जनवरी 2020 के अंदर दो केंद्र शासित प्रदेश जिनका नाम दादर नागर हवेली एवं दमन एवं दीव है, उनको जोड़ करके एक ही यूनियन टेरिटरी बना दिया जाता है और उससे भारत में टोटल मिलाकर के वर्तमान में अब आठ केंद्र शासित प्रदेश और अट्ठाईस राज्य ये हो गए हैं। इसको आप अपडेट कर लेना है, ठीक है, इसको आप अपडेट कर लेना है। सभी राज्य भारत की संघीय व्यवस्था के सदस्य हैं और वह केंद्र के साथ शक्ति के विभाजन में सहभागी हैं। अगर आपसे कोई मोटा मोटा अंतर पूछ लिया जाए कि भाई ये बता दो राज्य में और केंद्र शासित प्रदेश में अंतर क्या है, तो एक सिंपल सा अंतर है, केंद्र शासित प्रदेश सीधे सेंट्रल गवर्नमेंट के अधीन आते, केंद्र के अधीन होते, नाम से ही पता चल जाएगा केंद्र शासित प्रदेश, सीधा का सीधा प्रशासन, सीधा का सीधा कंट्रोल केंद्र के पास रहता है। राज्य जो है वो केंद्र के से अलग, उसके साथ शक्तियों का विभाजन करते हुए थोड़ी सी अपनी शक्तियों की स्वायत्तता का भी उपभोग करते हैं, जो कि उनको सातवीं अनुसूची में दी जाती है, है ना। भारत की संविधान में कई सारी अनुसूचियां हैं जिसमें सातवीं सातवीं अनुसूची भी है।
और सातवीं अनुसूची के अंदर तीन विषय हैं, तीन सूचियां हैं। पहली जिसको हम बोलते हैं संघ सूची, जिसके ऊपर केवल संघ कानून बना सकता है। दूसरी जिसको हम बोलते हैं राज्य सूची, जिस राज्य सूची के ऊपर राज्यों को कानून बनाने की शक्ति है, पावर है, जिसके के आधार पर वो अपना शासन प्रशासन चलाते हैं। और तीसरी जिसको हम बोलते हैं समवर्ती सूची, समवर्ती सूची, इसके ऊपर केंद्र और राज्य दोनों मिलकर के कानून बना सकते हैं। तो शक्तियों का विभाजन देखने को मिलता है राज्य के स्तर पर। लेकिन जब केंद्र शासित प्रदेश की बात करते हैं, यूनियन टेरिटरी की, तो वो सीधे सीधे केंद्र के अधीन में रहते हैं, ठीक है, यानी कि जो केंद्र सरकार के सीधे नियंत्रण में होता है, इसीलिए केंद्र शासित प्रदेश कहलाते हैं। संघीय व्यवस्था से भिन्न है और उसमें अगर आप देखोगे तो किस तरीके से भिन्न है उनको हम देख लेते हैं। गठन की बात करते हैं, स्टार्टिंग से शुरुआत करते हैं कि कब कब भारत में केंद्र शासित प्रदेश बने। एक इंटरेस्टिंग सी चीज है, एक इंटरेस्टिंग सी बात है, इसको जानिएगा। जब हम आजाद हुए ना, आजादी के बाद से अब तक अगर हम इतिहास उठा करके देखें भारत का, तो अभी जो आप आठ केंद्र शासित प्रदेश देखते हैं, तो समय समय पर केंद्र शासित प्रदेशों की संख्या बदलती रही है, घटती बढ़ती रही है भारत के अंदर, कभी बढ़ी कभी घटी घटी। कई सारे राज्य, कई सारे स्टेट जिनको आप आज के समय में देखते हैं राज्य का दर्जा मिला हुआ है, वो कुछ समय पहले किसी टाइम में केंद्र शासित प्रदेश होते थे। जैसे हिमाचल प्रदेश, अगर आपने नाम सुना हो। ऐसे ही और भी कई सारे राज्य थे जो पूर्ण राज्य का दर्जा प्राप्त करने से पहले उनको केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया गया था। कुछ एक राज्य ऐसा भी था सिक्किम, जिसको हमने संरक्षित राज्य बनाया था और फिर उसके बाद उसको हमने हमारा संबद्ध राज्य बनाया और फिर उसके बाद उसको हमने पूर्ण रूप से भारत के राज्य का दर्जा दिया। उसका मामला थोड़ा सा अलग था, लेकिन बाकी मामलों को हम थोड़ा थोड़ा एक एक करके देख लेते हैं कि क्या क्या है। ब्रिटिश शासनकाल में वर्ष 1874 में कुछ अनुसूचित जिले बनाए गए। बाद में इसे मुख्य आयुक्तीय क्षेत्र के नाम से जाने लगा जाने लगा और स्वतंत्रता के बाद इन्हें भाग गए राज्यों तथा घ प्रदेश की श्रेणी में रखा गया। इस चीज को समझिए, जो विभाजन हम देखते हैं ना वर्तमान समय में के राज्य और केंद्र शासित प्रदेश, ये विभाजन आजादी के समय नहीं था। आजादी के समय भारत के जो प्रदेश थे, भारत अगर हम इसको लिखें कि भारत का क्षेत्र, तो भारत के क्षेत्र को हम चार भागों में विभाजित करते थे। अलग अलग भाग थे, भाग क, ठीक है, भाग ख, भाग ग और भाग घ। भाग घ में केवल एक ही क्षेत्र था, अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह, और बाकी के जो ये 1874 से जब हम कुछ जो अनुसूचित जिले बनाए बनाते थे, जिनको बाद में मुख्य आयुक्तीय क्षेत्र जिनको घोषित किया गया, उन सबको हमने भाग ग में रखा। तो इन दोनों को बाद में हमने केंद्र शासित प्रदेश की एक श्रेणी के अंदर रख दिया और बाकियों को हमने पूर्ण रूप से स्टेट की श्रेणी के अंदर बनाने की कोशिश की। इसको समझते कि कैसे हुआ, क्या हुआ। ये देखिए 1951 का मैप है। ये धीरे धीरे समय के साथ साथ हमारे इंडिया का मैप बदलाव किस किस तरीके से चीजें हुआ, इसको देखते चले जाइए। ये 2014 और 2019, ठीक है, 2019 में ये इस तरीके से मैप है। अगर हम बात करते हैं जम्मू कश्मीर का और इसका, इसको मैं समझाऊंगा, उसको समझाने से पहले इस चीज को देखते हैं। 1956 में सातवें संविधान संशोधन अधिनियम व राज्य पुनर्गठन अधिनियम के तहत इन्हें केंद्र शासित प्रदेशों के रूप में गठित किया गया। जब हम आजाद होते हैं तो आजाद होने के बाद चार भाग में राज्य थे, चार भाग में भारत के क्षेत्र थे, भाग ए बी सी डी, क ख ग घ। अब आजादी के बाद डिमांड उठने लगती है राज्यों के पुनर्गठन की, और वो पुनर्गठन की आवाज सबसे पहले उठाई जाती है दक्षिण भारत में भाषा के आधार पर। और उस भाषा के आधार पर राज्यों के पुनर्गठन के लिए उसकी संभावना को जांचने के लिए दो समितियां बनाई जाती हैं। पहले एक धर आयोग और एक जेवीपी समिति। अगर हम बात करते हैं तो पहला जो है वो धर और दूसरा जो है वो जेवीपी। जेवीपी, ये दो आयोग बनाए जाते हैं। दोनों ही आयोग जो हैं भाषा के आधार पर भारत के पुनर्गठन को अस्वीकार कर देते हैं। दक्षिण में विद्रोह बढ़ने लगता है। 1953 में एक दक्षिण भारत में एक व्यक्ति हैं, एक आंदोलनकारी थे, श्री रामुलु पोट्टी उनका नाम था। वो भूख हड़ताल करते हैं, उनकी मृत्यु हो जाती है, बहुत ही हिंसक आंदोलन होते हैं। तो 1953 के अंदर क्या किया जाता है, 1953 के अंदर भारत में आंध्र राज्य बनता है। सबसे पहले आंध्र राज्य जो है वो भाषा के आधार पर बनता है। जब उसका गठन हो जाता है तो पूरे भारत के अंदर बाकी जितने भी समूह थे वो भी डिमांड करने लगते हैं सरकार से कि हमारा गठन भी भाषा के आधार पर होना चाहिए। ठीक है, हमने क्या बुराई की, हमने क्या गलती की, हमें भी अपने पूरे फुल स्टेटहुड का दर्जा मिलना चाहिए। तो उसके बाद एक आयोग बैठाया जाता है, एक कमीशन बनाया जाता है जिसको बोलते हैं फजल अली आयोग। ठीक है, इसके बाद एक कमीशन बनाया जाता है, उसको हम बोलते हैं फजल अली आयोग। फजल अली आयोग को फजल अली आयोग, इसको हम राज्य पुनर्गठन आयोग भी बोलते हैं, जिसको इसलिए बनाया गया था ताकि ये चेक करे, संभावनाएं देखे कि भारत के राज्यों का विभाजन किस आधार पर किया जा सकता है। अब फजल अली आयोग अपने रिकमेंडेशंस देते हैं और रिकमेंडेशंस देते समय ये बोलते हैं कि ठीक है, लैंग्वेज के बेस पर, भाषा के आधार पर भारत में राज्यों का निर्माण किया जा सकता है। लेकिन ये लैंग्वेज के बेस पर जो निर्माण है ना, भाषाई आधार पर जो निर्माण है, वो वन लैंग्वेज वन स्टेट नहीं होगा, एक राज्य एक भाषा नहीं होगा, बल्कि भाषाई समरूपता को हम देखते हैं, है ना, लिंग्विस्टिक जो होमोजेनिटी है उसके आधार पर राज्यों का गठन किया जाएगा। और इसी के साथ यह भी मामला आया कि अभी वर्तमान में जो राज भारत के जितने भी क्षेत्र हैं उसकी जो कैटेगरी बना रखी है ना आपने, ए बी सी डी, बड़ी गजब किस्म की कैटेगरी यार, इससे थोड़ा बहुत जटिलता आती है, समस्या होती है, सही नहीं है ये, भारत में प्रशासनिक सुविधा के लिए भी ठीक नहीं है। इस कैटेगरी को, इस जो ए बी सी डी के अंदर जो इनका श्रेणीकरण था, वर्गीकरण था, इसको हटा देना चाहिए। इसको ध्यान में रखते हुए संविधान में सातवां संविधान संशोधन किया गया और राज्य पुनर्गठन अधिनियम वो भी बनाया गया। और जैसे ही राज्य पुनर्गठन अधिनियम आता है, सातवां संविधान संशोधन आता है, तो जो ये पार्ट में डिवाइड थे, भारत के चार हिस्से थे ना, जिसको हम बात करते हैं part A B C D, इसको खत्म कर दिया जाता है। और इसको खत्म करके केवल हम दो श्रेणियां बना देते हैं, पहला जिसको बोलते हैं राज्य और दूसरा जिसको बोलते हैं Union Territories, यानी कि केंद्र शासित प्रदेश। तो ये जो दो श्रेणियां आज के समय में आप देखते हैं, ये दोनों श्रेणियां 1956 से बनाई गई थी, ठीक है, 1956 से बनाई गई थी। अब ये थोड़ा सा मैं आपको यहां पर मैप दिखाना चाहूंगा, इंडिया का मैप, कि कैसे कैसे आया। 1951 से दो कैसे था, 1956 में कैसे हुआ, 75 में फिर नए वर्ष 2000 में तीन नए बन गए, 2014 में तेलंगाना अलग हो गया, 2019 में जम्मू कश्मीर जो आ, स्टेट था उसका विभाजन करके हमने दो यूनियन टेरिटरी, दो केंद्र शासित प्रदेश यहां पर बना दिए, ठीक है। इस चीज को ध्यान रखना, ये यहां पर है ऐसे, क्लियर। ये पूरा भारत का ही क्षेत्र है, ये पूरा का पूरा जो क्षेत्र है ये लद्दाख का क्षेत्र बन गया इधर, ठीक है। ये वाला क्षेत्र जो है लद्दाख, इसको हम बोलते हैं लद्दाख, और ये जम्मू एंड कश्मीर, ये दो क्षेत्र भारत में दो नए यूनियन टेरिटरी बने।
और एक और बाद में समय के साथ परिवर्तन होता है, वो है दादर नागर हवेली और दमन एंड दीव, इनको जोड़ करके एक केंद्र शासित प्रदेश बना दिया जाता है। तो वर्तमान समय में अगर हम बात करते हैं तो 28 राज्य और 8 केंद्र शासित प्रदेश भारत में आपको देखने को मिलेंगे। ये इसी के हिसाब से आया। अब धीरे धीरे अलग अलग उनको हमने केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया, तो उसको समझिए कि क्या क्या थे। आपको एक और चीज इंपॉर्टेंट जाननी है, कई बार यूपीएससी में इस तरीके से सवाल पूछ लिया जाता है आपसे कि निम्नांकित में से कौन से ऐसे राज्य हैं जो पहले केंद्र शासित प्रदेश थे। ऐसे में आपको उसका आंसर देना पड़ेगा कि कौन कौन से ऐसे क्षेत्र थे जो पहले राज्य का स्टेटहुड जो क्या दर्जा प्राप्त करने से पहले उनको यूनियन टेरिटरी बनाया गया। तो ये इंपॉर्टेंट लाइन है, इस लाइन को ये कर लीजिएगा, मैं आपको यहां पर लिख लेता हूं इंपॉर्टेंट। तो चैप्टर नंबर 40 के अंदर इसको अंडरलाइन आप कर लेना है। हिमाचल प्रदेश, ठीक है, मणिपुर, त्रिपुरा, मिजोरम, अरुणाचल प्रदेश, गोवा, ये छह ऐसे राज्य हैं जो राज्य का दर्जा प्राप्त करने से पहले भारत में केंद्र शासित प्रदेश के दर्जे का उपभोग करते थे। Union Territories जो हैं ये कहलाते थे। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिए, कई बार आपसे सवाल पूछ लिया जाएगा कि निम्नांकित में से कौन से राज्य पहले केंद्र शासित प्रदेश होते थे, और फिर आपके लिए विकल्प दे दिया जाएगा पहला, और उसमें दे दिया जाएगा गोवा, दूसरा आपको दे दिया जाएगा त्रिपुरा, तीसरा आपको दे दिया जाएगा असम, और चौथा आपको दे दिया जाएगा सिक्किम। और फिर आपसे विकल्प दिए जाएंगे कि उपर्युक्त में से कौन से विकल्प सही है, और आपका ए नंबर का विकल्प रहेगा एक और दो सही, बी नंबर का विकल्प रहेगा दो और तीन सही, सी नंबर का विकल्प रहेगा एक, दो और चार सही, और डी नंबर का विकल्प रहेगा एक, दो, तीन, चार सही। तो इसमें आपको करेक्ट आंसर देना पड़ेगा। तो क्या करेक्ट आंसर होगा सभी लोग कमेंट बॉक्स में बताइए, जितने भी हमारे लेट नाइट स्टडी वाले दोस्त हैं सारे लोग कमेंट बॉक्स में आंसर दीजिए और बने रहिए एंड तक, आपको बहुत मजेदार सी इंटरेस्टिंग सी चीजें इसमें बताने वाला हूं यूनियन टेरिटरी के बारे में। तो जितने भी दोस्तों ने, जिसने भी इसका करेक्ट आंसर ए दिया वो बिल्कुल ठीक है। ठीक है, ए जो मैंने बताया वो बिल्कुल ठीक है, पहले दोस्त ठीक थे, आखिरी के दोनों स्टेटमेंट गलत थी। कई बार आपको सिक्किम को लेकर के फंसाया जाएगा यहां पर, ठीक है, सिक्किम को लेकर के फंसाया जाएगा कि क्या सिक्किम भारत का केंद्र शासित प्रदेश रहा। तो ये ध्यान रखना है कि सिक्किम भारत में केंद्र शासित प्रदेश नहीं रहा कभी भी। पहले वो संरक्षित राज्य का दर्जा प्राप्त था, फिर संबद्ध राज्य का दर्जा दिया गया और फिर पूर्ण राज्य का दर्जा उसको मिला। ये चीज आपको समझना है। तो एक आंसर देने वालों का वेरी गुड, तालियां।
अब ये तो वो क्षेत्र थे, ये वो राज्य थे, ठीक है, जो ये वो क्षेत्र थे जो बाद में राज्य बन गए। कुछ और भी क्षेत्र थे भारत में जो हमने बाद में लिए, जैसे पुर्तगालियों से लिए गोवा, दमन दीव, दादर नागर हवेली, फ्रांसीसियों से लिए पुडुचेरी, इनको हमने केंद्र शासित प्रदेश बनाया। जब हम आजाद होते हैं ना, तो आजाद होते ही भारत के पास जो आज का भारत आपको देखने को मिलता है, वो सारा का सारा क्षेत्र आजादी के तुरंत बाद नहीं मिल गया था हमें। समय के साथ साथ हमने कुछ क्षेत्रों को वापस लिया। भारत में केवल अंग्रेजों का ही राज नहीं था, अंग्रेजों के अलावा दो और भी शक्तियां थी भारत के अंदर, एक फ्रांसीसी और एक पुर्तगाली, जो कि अंग्रेजों के जाने के बाद भी भारत में बने हुए थे, जाना नहीं चाहते थे। तो कुछ को तो हमने बड़े ही, जैसे गोवा को हमने ना पहले तो प्यार मोहब्बत से उनसे पूछा, रिक्वेस्ट किया कि दे दो भाई, चले जाओ, निकल जाओ, क्यों रुकना है यहां पर, क्यों फालतू में परेशान हो रहे हो, ठीक है, तुम्हारा कुछ लेना देना तो है नहीं, हमारा एरिया है, खाली करो। जो नहीं माने तो डंडे मार मार करके फिर हमने भगाया, आर्मी भेज करके गोवा से जैसे हमने उनको भगाया ना, तो उसी तरीके से। तो वो जब वो क्षेत्र जब हमने अधिग्रहित किए, जब हमारे पास हमने अपने देश में हमने उनको पूरा का पूरा मिलाया, तो वो स्टेट्स ऐसे थे, वो क्षेत्र ऐसे थे, सॉरी स्टेट बोल गया, वो क्षेत्र ऐसे थे जो पूरे भारत से, बाकी भारत से सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक रूप से भी भिन्नता रखते थे, क्योंकि लंबे समय से पुर्तगाली और फ्रांसीसी लोग वहां पर रहे, उन्हीं की कॉलोनियां रही, तो यहां पर अलग तरीके के एक मिश्रित संस्कृति पैदा हुई, बोलचाल, भाषा, सोच, लहजा, पहनावा अलग रहा। एंग्लो इंडियंस उनका गढ़ होने लगा। और ये छोटे छोटे से क्षेत्र थे, बहुत बड़े क्षेत्र नहीं थे। तो शुरुआत में इन सभी क्षेत्रों को हमने केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया, यूनियन टेरिटरी का दर्जा दिया, ताकि केंद्र सीधा इनको प्रशासन करे, छोटे से क्षेत्र को अलग से राज्य नहीं बना सकते थे। अब बुक के अंदर थोड़ा सा एक और करेक्शन कर लेना है, चैप्टर नंबर 40 जो है उसको ओपन कर लीजिएगा, जो आपकी किताब है उसको ओपन कर लीजिए, उसमें एक और अपडेट कर लेना है, यहां पर ये लाइन भी अपडेट कर लेना है, इंग्लिश हिंदी दोनों मीडियम के बच्चों को इसको अपडेट कर लेना है। इसमें लिखा है कि वर्तमान में 9 केंद्र शासित प्रदेश हैं, ये गलत है, वर्तमान में 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। गठन के वर्ष के आधार पर इसमें दिया गया है, वो मैं समझाता हूं कि किस तरीके से। सबसे पहले अंडमान निकोबार द्वीप समूह, जो पहले भाग घ के अंदर था, है ना, डी के अंदर, पार्ट डी के अंदर था, उसको रखा गया, 1956 में ही जुड़ गया था राज्य पुनर्गठन आयोग, राज्य पुनर्गठन अधिनियम के साथ, जब वो हमने स्ट्रक्चर चेंज किया। फिर दिल्ली 1956, लक्षद्वीप 1956, दादर नागर हवेली 1961, दमन दीव उन्नीस सौ बासठ, पुडुचेरी और चंडीगढ़ 1966 में, जम्मू कश्मीर और लद्दाख 2019 के अंदर।
तो ये सीक्वेंस तो बिल्कुल ठीक है, लेकिन अपडेट क्या कर लेना है कि ये जो दादर नागर हवेली है और दमन एवं दीव है, इन दोनों को जनवरी जनवरी 2020 के अंदर हम क्या देखते हैं, 2020 में इनको एक कर दिया जाता है, इनको जोड़ दिया जाता है, क्योंकि बहुत छोटे थे, इतने छोटे छोटे थे कि यार इनके लिए अलग से सारी चीजें करना थोड़ा सा प्रशासनिक रूप से ठीक नहीं लग रही थी, दिक्कत आती थी उसमें। और दोनों ही एक जैसी सी चीजें को, एक ही जैसे की संस्कृति और एक ही जैसे की व्यवस्था यहां पर देखने को मिलती थी, ठीक है। तो इन दोनों को ही हमने एक कर दिया क्योंकि दोनों ही पुर्तगालियों के कब्जे में थे। बाद में प्रशासनिक सुविधा को देखते हुए जनवरी 2020 में हमने इनको एक कर दिया। इनके एक होने से अब हमारे केंद्र शासित प्रदेश आठ हो गए हैं, ठीक है। इसको समझते हुए चलना है। इसके लिए सबसे पहले यहां पर देखिए, आप इसको देख लेते हैं, मैं आपको क्लियर कर देता हूं कि मैं आपको कुछ तारीखें लिखाता हूं, उसके हिसाब से आपको स्टेट्स का नाम और ये चीजें याद रखना है। जैसे कि अगर हम बात करते हैं तो अगर मैं बात करूं अक्टूबर अक्टूबर 2019 तक भारत में कितने राज्य थे, अगर मैं बात करूं राज्य और इधर लिखूं केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश, तो भारत के अंदर उस समय उनतीस राज्य होते थे और सात केंद्र शासित प्रदेश होते थे, ठीक है। अब ऐसे में जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन हो जाता है, ठीक, इकतीस अक्टूबर 2019 जम्मू कश्मीर का पुनर्गठन कर दिया जाता है, ठीक। इसको हम 30 अक्टूबर कर लेते हैं, इकतीस अक्टूबर, ठीक है, अक्टूबर 2019। अब इसमें क्या होता है, राज्य जो था इनमें से एक राज्य लेस हो जाता है, अट्ठाईस उनतीस माइनस एक, गणित के फॉर्मूले के हिसाब से समझते हैं कैसे, इसको समझिएगा। इसमें क्या होता है कि जम्मू और कश्मीर था, जे एंड के जो है, इसका विभाजन कर दिया जाता है, इसका विभाजन हो जाता है और विभाजन करके दो केंद्र शासित प्रदेश बना दिए जाते हैं, दो Union Territories बन जाती हैं। कौन कौन सी दो Union Territories? एक जम्मू और कश्मीर, दूसरी लद्दाख। अब राज्य का पुनर्गठन होता है तो इसका मतलब ये उनतीस राज्य थे, इसमें से एक राज्य लेस हो गया, माइनस हो गया, तो इसके बाद भारत में हो गए अट्ठाईस राज्य और दो केंद्र शासित प्रदेश बन गए, तो सात केंद्र शासित प्रदेश पहले थे, इसमें दो जुड़ गया, तो इसका मतलब अब भारत में हो गए नौ केंद्र शासित प्रदेश।
लेकिन इसी के कुछ ही महीनों के बाद यह महसूस किया गया कि दादर नागर हवेली और दमन और दीव ये बहुत ज्यादा छोटे क्षेत्र हैं और एक जैसी सांस्कृतिक एकरूपता भी लिए रहते हैं, पुर्तगालियों के अधीन थे, इनका अलग-अलग शासन प्रशासन संभालना बहुत मुश्किल हो जा रहा है, तो क्यों ना इसको हम एक ही कर लें, क्यों ना हम इसको जोड़ दें। तो ऐसे में हम बात करते हैं जनवरी 2020 की, इसको टाइमलाइन को याद रखते हुए चले जाइएगा सब लोग, ठीक है। जनवरी 2020 क्या किया जाता है, दमन दीव प्लस दादर नागर हवेली, इनको जोड़ करके एक यूनियन टेरिटरी बना दिया जाता है। तो यानी कि जो 9 केंद्र शासित प्रदेश थे उनमें से एक केंद्र शासित प्रदेश कम हो जाता है और वर्तमान में बचते हैं 8 केंद्र शासित प्रदेश। तो अब वर्तमान में भारत का स्ट्रक्चर इस तरीके से है कि भारत के अंदर वर्तमान में 28 राज्य हैं और 8 केंद्र शासित प्रदेश हैं। अब एक एक करके समझ लेते हैं। यह भी ध्यान रखना है कि बहुत सारे केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनका वर्तमान में जो आप नाम देखते हैं पहले ऐसा नाम नहीं था। जैसे कि अगर हम लक्षद्वीप का बात करें तो 1973 से पहले लक्षद्वीप को अलग-अलग नाम से जाना जाता था। क्या? लक्काद्वीप, मिनिकोय और अमीन द्वीप द्वीप के नाम से जाना जाता था। बहुत सारे द्वीप है ना, द्वीपीय वो है, तो वहां पर उस द्वीपीय क्षेत्र के कारण उसको इन द्वीप के नाम से जानते थे। 1973 में फिर लगा कि यार ये तीन तीन चार चार नाम है, इससे एडमिनिस्ट्रेटिव एडमिनिस्ट्रेशन करने में या बाकी चीजों में थोड़ा सा प्रॉब्लम आ रही है, एक ही नाम इसको दे दिया जाए। जैसे अंडमान निकोबार द्वीप समूह है, उसी के तर्ज पर इसको भी एक नाम दिया गया, तो लक्षद्वीप दिया गया। पहले दिल्ली होती थी, तो उन्नीस सौ बानवे में क्या किया गया, दिल्ली का भी नाम बदलते हुए उसका दर्जा भी चेंज किया गया और एनसीआर बोला गया, ठीक है, और उसको कहा गया राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली। उन्नीस सौ बानवे के बाद से ही दिल्ली को एनसीआर का जो दर्जा मिला, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली का मिला। ऐसे ही पुडुचेरी, उसको पहले पांडिचेरी के नाम से जाना जाता था, लेकिन 2006 में उसका नाम बदल करके पुडुचेरी कर दिया गया, ठीक है। नाम बदलने में हम काफी माहिर हैं, ठीक है। इंडिया जो है उस नाम बदल करके चीजों को, स्टेट्स हो चाहे राज्य, कोई भी चीज हो, स्टेशंस का नाम हो, बदलते रहते हैं। आप लोग भी माहिर हैं, जैसे हमारे स्टूडेंट्स भी माहिर हैं, वो भी यहाँ पर क्लास में आते हैं तो असली नाम के साथ नहीं आते हैं, अलग-अलग नामों के साथ आते हैं, ठीक है, नाम बदल बदल करके आते हैं। भूत का मौसा, चुड़ैल की दादी, है ना, चुड़ैल का साया, है ना, पता नहीं क्या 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 क्या, अलग अलग, जो बिडेन, व्लादिमीर पुतिन वगैरह वगैरह। खून में हमारे नाम बदलना, तो हमने हमारी Union Territories का भी काफी समय तक कईयों का नाम हमने चेंज किया। जैसे बहुत सारे राज्यों का भी नाम बदला गया था ना समय के साथ साथ, ऐसे ही केंद्र शासित प्रदेश हैं, इनका नाम भी बदला गया।
अब केंद्र शासित प्रदेशों का गठन क्यों किया जाता है, उस गठन के कारणों को समझ लेते हैं, उन कारणों को देख लीजिए। सबसे पहला कारण जो है उसको बोलते हैं राजनीतिक एवं प्रशासनिक सोच। इसको ध्यान से समझना है। अब आपको लगेगा सर राजनीतिक और प्रशासनिक सोच का मतलब क्या है, समझ में नहीं आया सर। राजनीति के आधार पर कैसे केंद्र शासित प्रदेश बना सकते हैं भारत के अंदर, तो इसको समझिएगा। देखिए, भारत की राजधानी क्या थी? दिल्ली। ठीक है, दिल्ली की जब हम बात करते हैं तो देश की राजधानी, पार्लियामेंट कहां? दिल्ली के अंदर। इंडिया गेट, लाल किला, देश के जो प्रमुख धरोहर हैं कहां? दिल्ली के अंदर। देश का शासन कहां से चलाया जाए? दिल्ली के अंदर से। सरकार कहां बनती है? दिल्ली में। अब ऐसे में दिल्ली को अगर आप राज्य का दर्जा दे देते तो ऐसे में प्रशासनिक सुविधा अगर आप देखोगे तो जो राज्य की जो सरकार होती वो केंद्र के साथ हमेशा लड़ाई ही झगड़ा ही रखती। सिक्योरिटी कौन देता है? एमपी, एम, एमएलए, जितने भी एमपीज हैं भारत के, उनको कौन सिक्योरिटी देता? उनको रहने की जगह कौन देता? सुरक्षा कौन करता? राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री और जो जितने भी वीआईपी मूवमेंट है उनका व्यवस्था, उनके इंतजाम कौन करता? तो देश का शासन का संचालन करना ना बड़ा मुश्किल हो जाता। तो उसके लिए जरूरी था कि ये एक ऐसा क्षेत्र, देश की राजधानी, जहां पर भारत के सबसे प्रमुख निर्णय लिए जाते हैं, उसको केंद्र के अधीन ही रखा जाए। इसलिए दिल्ली को राजनीतिक आधार पर और प्रशासनिक आधार पर उस सोच को ध्यान में रखते हुए दिल्ली को केंद्र के अधीन रखा गया। बात करते चंडीगढ़ की, तो 1966 के अंदर 1966 में जब पंजाब से हरियाणा अलग होता है तो केवल पंजाब हरियाणा का ही विभाजन नहीं होता, बल्कि हिमाचल प्रदेश जो पहले दो अलग-अलग टुकड़ों में बटा हुआ था उसमें भी पंजाब का एक काफी बड़ा एरिया चला जाता है और हिमाचल भी एक पूर्ण वो हिस्सा बनता है, यूनियन टेरिटरी रहता है उस समय, केंद्र शासित प्रदेश होता है। अब पंजाब और हरियाणा जब अलग होते हैं तो इन दोनों के बीच में सबसे प्रमुख मुद्दा आता है कि यार इनका सबसे महत्वपूर्ण जो जिला था, सबसे महत्वपूर्ण जो एरिया था वो तो चंडीगढ़, दोनों के बीच में सबसे ज्यादा डेवलप्ड और सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट लोकेशन के ऊपर हाई कोर्ट वहां, चंडीगढ़ किसका हो उस पर दावा करने लगे दोनों। पंजाब बोले कि मेरा चंडीगढ़, हुण मैनू चाहिंदा चंडीगढ़, हरियाणा बोले ना मेरो है मन चावे। अब किसी एक को दे देते तो लड़ाई झगड़ा होता, हिंसक विद्रोह होते, आपसी वैमनस्य बढ़ता। तो उस प्रशासनिक सुविधा के लिए और राजनीतिक आकांक्षाओं की सं, आ, संतुष्टि के लिए चंडीगढ़ को केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दे दिया गया। केंद्र ने बोला कि भाई ना हरियाणा तुम्हारा ना पंजाब तुम्हारा, ये हो गया मेरा।
दो बिल्लियों की लड़ाई में जो बंदर आकर के रोटी खा जाता है, आपने कहावत सुनी होगी कि एक रोटी के लिए दो बिल्लियां लड़ रही होती हैं, तभी बंदर आकर के बोलता है कि रुको मैं तुम्हारा बंटवारा करता हूं, और वो रोटी बंदर ही खा जाता है। तो केंद्र ले गया इसको चंडीगढ़ को, बोला कि तो दोनों जाओ, तुम दोनों ऐसा करो, इसको लेकर के तुम दोनों झगड़ रहे हो, एक काम करते हैं ये हमारा हो गया, उसे केंद्र शासित प्रदेश बनेगा, ठीक है, यूनियन टेरिटरी बना दिया। तो संयुक्त रूप से आप देखोगे तो राजधानी भी है पंजाब और हरियाणा की, हाई कोर्ट भी वहीं पर ही है। तो ये बना राजनीतिक और प्रशासनिक सोच के कारण। ये दिल्ली का मैप देखोगे तो आप देखिए दिल्ली का अगर आप रहते, मैं आपको बताऊं कि आप लोग जिसको ढूंढते हैं ना, आपका जो मुखर्जी नगर जिसको आप देखते हैं, तो मुखर्जी नगर का एरिया आपको इस तरफ यहां पर आपको थोड़ा सा पड़ेगा, इस क्षेत्र में यहां पर इस साइड में आकर के आपको मुखर्जी नगर का एरिया पड़ेगा। इधर जाकर के हब है हिंदी मीडियम का। इंग्लिश मीडियम वाले हैं वो यहां पर इस तरफ इस क्षेत्र में थोड़ा सा आते हैं, इधर मिडल में राजेंद्र प्लेस और करोल बाग, उस क्षेत्र में उनका दर्जा वो पड़ता है। तो ये अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में यहाँ पर बांटा हुआ है। मैं भी बिल्कुल यहाँ पर किनारे के पास रहता हूँ, एकदम एकदम अगर हम बात करोगे तो इधर इसी साइड में, इस साइड में मैं रहता हूँ, बिल्कुल बॉर्डर के पास, बॉर्डर पर मेरा एरिया यहाँ पर लग जाता है, ठीक है। तो राजनीतिक और प्रशासनिक सोच है, इसके साथ साथ एक और भी है सांस्कृतिक भिन्नताएं, जैसे पुडुचेरी, दादर और नागर हवेली। अब एक जगह फ्रांसीसी थे, एक जगह पुर्तगाली थे, और पुर्तगाली और फ्रांसीसियों ने आजादी के बाद भी कई वर्षों तक, इवन कई ने तो दशक वर्ष से भी ज्यादा तक उस पर अपना शासन रखा। अब जब लंबे समय तक कोई विदेशी शक्ति किसी क्षेत्र के ऊपर कंट्रोल करके रखती है, कब्जा करके रखती है, तो वहां की सांस्कृतिक विशेषताएं जो हैं वो एक अलग से देख करके देखने को मिलेंगी। अब पुर्तगाली आए, फ्रांसीसी आए, उनको अच्छी जगह लगी पुडुचेरी, दादर नागर हवेली, और उनको लगा कि यार ये जगह बढ़िया है, तो वहां पर सेटल डाउन हो गए, बसने लग गए। अब बसने लग गए, उनकी कॉलोनियां बनी, बाकायदा भारत में आकर के यहां पर जमीन खरीद करके रहने लगे, घर बनाने लगे, भारतीयों के साथ विवाह करने लगे। और विवाह तो करेंगे ही, कोई यूरोपियन नहीं मिला तो इंडिया में रह रहे तो इंडियन से करेंगे। तो एंग्लो इंडियंस का भी यहां पर जन्म हुआ फिर, है ना, जिसका माता पिता में से एक यूरोपियन हो और एक भारतीय हो, उनके प्यार का नतीजा एंग्लो इंडियंस, प्यार का फल आए।
तो वहां पर कल्चरल डाइवर्सिटी अलग लेवल की रहती है। वहां पर देखना आज भी जो बोलने का लहजा है वो थोड़ा सा अलग तरीके से है, कपड़े पहनने का लहजा तरीका वो अलग है, माइंडसेट आज भी ओपन है, बहुत ओपन माइंडसेट आपको मिलेगा। गोवा में आप चले जाओगे, आप पुडुचेरी में चले जाओगे, दादर नगर हवेली, दमन दीव वहां चले जाओगे तो वो लोग थोड़े ओपन है, माइंडसेट थोड़ा ओपन है। रीजन क्या है कि पुर्तगाल और फ्रांस उनके प्रभाव में रहे, तो उनकी सांस्कृतिक विभिन्नताएं ऐसी थी और वो इतने बड़े क्षेत्र भी नहीं थे कि उनको राज्य का दर्जा दे दिया जाए, तो इसके लिए उनका प्रशासन अलग तरीके से चलाने की आवश्यकता थी। उस अलग तरीके से प्रशासन चलाने के लिए इनको अलग से केंद्र शासित प्रदेशों का दर्जा दे दिया गया। सामरिक महत्व अगर आप देखोगे अंडमान निकोबार द्वीप समूह और लक्षद्वीप, अगर मैं मैप दिखाऊं आपको तो यहां पर मैप देखिए, भारत के लिए अगर हम सामरिक रूप से देखोगे तो लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार दोनों बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण है। महत्वपूर्ण क्यों है समझिए। ये इसके नीचे हिंद महासागर है, बिल्कुल भारत के नीचे भारत श्रीलंका आता है, श्रीलंका के नीचे ये सारा का सारा हिंद महासागर का क्षेत्र है। भारत की एक बहुत बड़ी समुद्री सीमा यहां पर है, ठीक। अब जो व्यापारिक मार्ग है, जो बिजनेस के रूट है, समुद्री यातायात जहां से होता है वो इसी क्षेत्र से निकल करके जाता है। हिंद महासागर का जो सबसे व्यस्ततम व्यापारिक मार्ग है वो इसी क्षेत्र से निकलते हैं, यहां से, इधर से, और अंडमान निकोबार द्वीप समूह यहां पर मौजूद है। तो अगर ऐसा यहां पर है तो हम इसके माध्यम से अपने इंटरेस्ट को सेफ गार्ड कर सकते हैं, बचा सकते हैं, हमारे व्यापारिक जहाजों को सुरक्षा प्रदान कर सकते हैं, उनको तेल भरने की, रुकने की सुविधा, बहुत सारी चीजें प्रोवाइड कर सकते हैं। साथ ही जो दूसरे देश है उन दूसरे देशों तक व्यापार करना भी आसान हो जाएगा। कोई दूसरा देश भारत के ऊपर अटैक करना चाहते हैं, हमला करना चाहता है, घेरना चाहते हैं, तो इन क्षेत्रों के माध्यम से हम अपनी सुरक्षा दूर से ही कर सकते हैं। किसी भी दुश्मन देश को भारत के करीब आने से पहले ही हम उसको नेस्तनाबूद कर सकते हैं। इसीलिए हमने अंडमान निकोबार द्वीप समूह में हमारी एकीकृत सैन्य कमांड की स्थापना भी की, कमान वहां पर हमने लगाया। लक्षद्वीप इधर है, यहां से भी आप देखोगे तो व्यापारिक मार्ग इधर से ही निकलते हैं। इसके नीचे बिल्कुल माल, इधर मालदीव आपको देखने को मिलेंगे थोड़ा सा नीचे जाते ही। तो सामरिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि अगर ये हमारे पास है तो हम हमारे देश की इन सारी सीमाओं की सुरक्षा कर सकते हैं, किसी भी दुश्मन को हमारे पास भी फटकने नहीं दे सकते, दूर से ही उनको उड़ा सकते हैं। हमारे व्यापारिक मार्ग उसके ऊपर हमारा कंट्रोल करके रख सकते हैं। तो सामरिक महत्व के थे तो इसलिए कर दिया गया। और पिछड़े और अनुसूचित लोगों के लिए विशेष बर्ताव, उसके आधार, उसको भी आधार जो है यहां पर बनाया गया। तो ये है, देख लीजिए, ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह की एक पिक्चर है, मजेदार पिक्चर है। कभी जाओगे तो वहां पर पहले अंग्रेजों का कब्जा था, जब अंग्रेज भारत में थे तो अंडमान निकोबार पर भी अंग्रेजों का ही कब्जा था।
और अंग्रेज जो ने वहां पर बहुत सारी चीजें, बहुत सारे निर्माण कार्य किए थे और उसमें उनकी बनाई गई एक जेल जो है वो भी बड़ी फेमस है। काला पानी की सजा नाम अगर आपने सुना हो तो काला पानी की सजा का मतलब था कि आपको अंडमान निकोबार द्वीप समूह भेज दिया जाता था। जितने भी हमारे स्वतंत्रता सेनानी हैं जिनको भी सजा हुई काला पानी की, वो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में भेजे जाते थे। यहां पर उनकी जेल थी। अब काला पानी इसलिए बोला जाता था कि भारत से एक तो इतना दूर है, बहुत दूर है, देखो भारत से बहुत दूर है, कई सौ किलोमीटर, हजारों किलोमीटर की दूरी है, छोटी मोटी दूरी नहीं है। तो अगर एक बार कोई यहां पर चला गया तो इसके आसपास कोई दूसरे देश भी नहीं है, वो भाग कर भागेगा भी तो कहां जाएगा, भाग करके निकल नहीं सकता। एक बार गया तो गया, फंस गया, ठीक है, वो दाएं बाएं कहीं नहीं भाग सकता, बेचारे की मुसीबत बन जाती थी। तो उस समय अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है वो आतंक का पर्याय था हमारे इंडियन जो सेनानी थे, स्वतंत्रता सेनानी थे उनके लिए, क्योंकि उनको लगता था यार काला पानी की सजा होगी तो जिंदगी दुर्भर। और वर्तमान में देखो वहां पर सुंदर सुंदर नजारे, टूरिज्म का हब बन गया है। लोग शादी करते हैं तो शादी करते सबसे पहले हनीमून मनाने के लिए अंडमान जाते हैं या मालदीव जाते हैं, ठीक है। जो मिडिल क्लास के हैं या लोअर मिडिल क्लास के वो अंडमान निकलते हैं, और जिनके पास खूब पैसा वो मालदीव निकल जाते हैं। या घूमने सैर सपाटा करने की अगर कोई चाहत रखते हैं मेरी तरह, जिसको अच्छा लगता है कि चलो घूम कर के आओ, थोड़ा एंजॉय कर ली जाए लाइफ, तो वो लोग भी अंडमान की तरफ, अंडमान का ही रुख करते हैं। और अंडमान की खूबसूरती बहुत गजब की खूबसूरती है मेरे दोस्त, ठीक है, बहुत बेहतरीन खूबसूरत ये आपको देखोगे केंद्र शासित प्रदेश है, मजा आ जाता है। टावर नहीं आते, सबसे अच्छी चीज है कि आपके मोबाइल में टावर नहीं आएंगे, बीएसएनएल के टावर थोड़े बहुत मिलेंगे बस, इंटरनेट नहीं चलता है वहां पर, बहुत कम इंटरनेट चलता है। वहां की वाईफाई की स्पीड जो है टू जी जैसी है, टू जी से भी गई गुजरी। जैसे बचपन में आप देखते थे इंटरनेट चलाते थे, आपके मोबाइल में इस तरीके से गोल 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 यूं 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 घूमता था ना, इस तरीके से घूम करके फिर दस सेकंड के लिए वीडियो आता था, फिर घूमता था, बफरिंग होकर के चलता था, वो होता है। तो अगर आपको पूरी दुनिया से कट ऑफ होना है, तकनीक से दूर जाना है, अपने खुद को खोजना है, अपने स्वयं की पहचान करनी है, अच्छी एक अच्छा क्वालिटी टाइम स्पेंड करना है, अंडमान चले जाओ, बढ़िया है। कोई क्राइम नहीं, क्राइम रेट जीरो, लोग इतने बेहतरीन हैं, इतने अच्छे हैं, सबके साथ बहुत वेलकमिंग है, कुछ नहीं है, है ना, कोई भी क्राइम वगैरह वहां पर नहीं होता है। तो इसको बनाया गया सामरिक महत्व रूप से बहुत महत्वपूर्ण था। कई सारे जो सांस्कृतिक आधार पर या जो पिछड़ेपन के आधार पर क्षेत्र थे जिनको हमने केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा दिया, जैसे मिजोरम, मणिपुर, त्रिपुरा, अरुणाचल प्रदेश।
और बाद में जब इनमें डिमांड उठने लगी कि भाई केंद्र शासित प्रदेश नहीं, हमें हमारी खुद की स्वायत्तता चाहिए, लोगों को खुद का राइट चाहिए कि वो खुद डिसाइड कर सके, प्रशासन में भागीदारी कर सके, तो इन नॉर्थ ईस्ट के इन सभी स्टेटों को बाद में पूर्ण राज्य का दर्जा दिया। धीरे धीरे समय के साथ साथ कालांतर में इनको राज्य हम बनाते हुए चले गए। ये भी चीज है, ठीक है, ये सब हुआ। 2019 में पूर्व के जम्मू कश्मीर राज्य को दो अलग अलग संघीय क्षेत्रों में जो विभक्त कर दिया गया, जिसको जम्मू कश्मीर और लद्दाख, ये सब आप जानते हैं, मैंने जस्ट अभी अभी थोड़े टाइम पहले ही आपको बना करके दिया कि कौन कौन से स्टेट की यूनियन टेरिटरी किस किस टाइम में एस्टेब्लिश हुए, जस्ट 10 मिनट पहले ही मैंने आपको समझाया। अब मामला ये आता है कि जम्मू कश्मीर का विभाजन क्यों किया, और विभाजन किया भी तो केंद्र शासित प्रदेश क्यों बनाया, राज्य क्यों नहीं बने रहने दिया भाई, लद्दाख अलग राज्य बना देते, जम्मू कश्मीर अलग राज्य बना देते। ये एक सवाल बहुत सारे लोग पूछते हैं, मेरे से भी कॉल करके कई बार पूछते हैं, तो जो भी सवाल पूछते हैं उनका सबका आंसर यहां पर मिल जाएगा। जब जम्मू कश्मीर पुनर्गठन विधेयक 2019 जब पेश किया गया ना, बनाया गया था, संसद में पेश किया गया, तो उस समय भारत की सरकार ने इसके लिए कुछ तर्क दिए। पहला तर्क जो है वो ये दिया कि जम्मू कश्मीर राज्य का लद्दाख संभाग जो है वो विशाल क्षेत्रफल किंतु विरल जनसंख्या का एकदम कठिन भूभाग वाला इलाका है, बर्फीला रेगिस्तान उसको कह सकते हैं, बारिश नहीं होती है, बर्फीला रेगिस्तान, बर्फ पड़ती है। आप देखोगे कभी भी लद्दाख, जैसे आप मैं मैप में दिखाता हूं जम्मू कश्मीर और लद्दाख का, तो ये लद्दाख का जितना भी ये क्षेत्र है बर्फीला वाला क्षेत्र है, हमेशा मतलब ज्यादातर टाइम वर्ष के यहां पर बर्फ ही रहती है, और ये बहुत जटिल क्षेत्र है, इंडिया की सिक्योरिटी के पर्सपेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि पाकिस्तान और चाइना जैसे लोग जो घुसपैठ करते हैं तो वो लद्दाख के माध्यम से ही करते हैं। जैसे कि कब्जा कर रखा है ना इतने क्षेत्र के ऊपर पाकिस्तान ने, पीओके इधर, चाइना ने ये अक्साई चीन वाला क्षेत्र उसके ऊपर कब्जा किया हुआ है, जबरदस्ती कब्जा किया हुआ है। तो दोनों दुश्मन हैं यहां पर, तो दोनों से सिक्योरिटी भी जरूरी है। और ये एक ऐसा क्षेत्र है जितनी क्षेत्र में जनसंख्या है ही नहीं, बहुत कम, मामूली सी जनसंख्या है। ऐसे में ये आवश्यक हो जाता है कि इन कठिन परिस्थितियों को देखते हुए यहां के लोगों को सुविधाएं, यहां पर व्यवस्थाएं प्रदान करने के लिए और देश की सुरक्षा के लिए इसको एक अलग से क्षेत्र बनाया जाए। और अगर इसको अलग से राज्य बनाते तो जनसंख्या इतनी नहीं है कि अलग से राज्य बना दिया जाए, इसका इतनी सी जनसंख्या है, कैसे राज्य बनेगा।
और अगर राज्य बना भी दिया जाए तो वही राजनीति स्टार्ट हो जाएगी, फिर से देश की सुरक्षा का खतरा होगा। तो देश की सिक्योरिटी के लिए जरूरी है कि ये क्षेत्र भारत की केंद्रीय सरकार के पास रहे, सेंटर के अधीन रहे, क्योंकि सेंटर हमेशा India as a whole India उसके बारे में सोचता है, किसी अपने संकीर्ण हितों के लिए राज्य या केंद्र शासित प्रदेश की अपनी स्थानीय राजनीति को ध्यान में रखते हुए कार्य नहीं करता है। तो ये तर्क दिया गया कि भाई जम्मू कश्मीर और लद्दाख बनाने का कारण ये रहा, पहला तर्क। दूसरा तर्क उसमें यही बोला कि लद्दाख के लोगों की डिमांड भी थी काफी, ठीक है, और लद्दाख में कोई विधायिका नहीं बनाई गई। देखो हमारे देश में Union Territories है ना, केंद्र शासित प्रदेश, तो उन केंद्र शासित प्रदेशों में तीन केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनमें विधायिका है, यानी कि विधानसभा है। बाकी के जो पांच केंद्र शासित प्रदेश है वहां पर विधायिका ही नहीं है, विधानसभा ही नहीं है। उसका कारण यही है कि वहां पर जनसंख्या बहुत कम है। तो लद्दाख में कम जनसंख्या थी तो विधायिका बनाने की जरूरत नहीं थी। दूसरा तर्क भारत की सरकार ने दिया कि वर्तमान में आंतरिक सुरक्षा वातावरण को ध्यान में रखते हुए जम्मू कश्मीर राज्य में सीमा पार से प्रायोजित आतंकवाद के कारण जो समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं उसको रोकने के लिए हमें जम्मू कश्मीर को केंद्र शासित प्रदेश बनाना पड़ेगा। फिर से मैप पर आ जाते हैं, यहां पर देख लीजिए जम्मू कश्मीर का ये मैप है, यहां से पाकिस्तान लग जाता है पूरा का पूरा, इधर पीओके पाकिस्तान ने कब्जा कर रखा है। अब जितनी भी आतंकवादी घटनाएं हैं, जितने भी लोग जो बॉर्डर पार करके आते हैं, जबरदस्ती घुस जाते हैं, वो इसी क्षेत्र से घुसते हैं। अलगाववादी आंदोलन चला हुआ था जम्मू कश्मीर के अंदर कि जम्मू कश्मीर को अलग करके पाकिस्तान में मिला दिया जाए, और उसकी राजनीति, यहां की जो बहुत सारी राजनीतिक पार्टियां हैं वो भी इसी बात का समर्थन करती थी, भारत से अलग होने के लिए बात करती थी। जबकि इनको पैसा, सारा का सारा पैसा जो है, फंडिंग जो है विकास के लिए, वो केंद्र सरकार देती थी, भारत की सरकार मिलती थी। पाकिस्तान से एक भी रुपया आया हो तो जरा पूछना इनसे। लेकिन फिर भी यहां की केंद्र की सरकार, ये जम्मू कश्मीर की सरकार के अंदर पाकिस्तान के भक्त बहुत सारे थे और अजीब से रूल थे, नागरिकता के रूल बना रखे थे कि भाई जम्मू कश्मीर की महिला अगर भारत के नागरिक से विवाह करेगी तो उसके जम्मू कश्मीर की नागरिकता छिन जाएगी, उसके अधिकार, जमीन जायदाद सब छिन जाएगा। लेकिन वही महिला अगर पाकिस्तान के किसी नागरिक से विवाह करेगी तो उस पाकिस्तान के उस व्यक्ति को जम्मू कश्मीर की नागरिकता मिल जाएगी, तो वो जम्मू कश्मीर का नागरिक बन जाएगा। और जम्मू कश्मीर का नागरिक बन गया, इसका मतलब भारत का भी नागरिक बन गया। बड़े ही गजब किस्म के कानून बना रखे थे, पैसा भारत से, सारी चीजें विकास भारत से, लेकिन समर्थन किसका, थोड़ा सा देखो तो पाकिस्तान की तरफ। जम्मू कश्मीर में इस प्रावधान का फायदा उठा करके बहुत सारे अलगाववादी, बहुत सारे आतंकवादी वो जम्मू कश्मीर की महिलाओं से विवाह करके जम्मू कश्मीर में आकर के बस गए।
और उनका उद्देश्य क्या था? सिंपल सा उद्देश्य था कि भारत को समाप्त करना है, अलगाववादी विधियां व्यवस्थाएं चलाना है, तोड़ना है भारत को, पाकिस्तान के समर्थन में जन माहौल बनाना है कि भाई पाकिस्तान के समर्थन में बने। आते गए बसते चले गए, आते गए बसते चले गए। खूब आतंकवादी, हजारों की संख्या में आतंकवादी और अलगाववादी जम्मू कश्मीर में आकर के बस गए पाकिस्तान से इस कानून के तहत। आंतरिक सुरक्षा की गड़बड़ियां होने लगी, बम विस्फोट आपने देखा, पुलवामा हमला हुआ, कहां हुआ? पुलवामा जम्मू कश्मीर में सीआरपीएफ के काफिले पर हमला हो गया, पचास के करीब जवान जो उस काफिले में, उस ट्रक में जा रहे थे, वो वीर गति को प्राप्त हुए। आए दिन कोई ना कोई विद्रोह, पत्थर फेंकने की घटनाएं, देश से अलग होने की बात, आतंकवाद की घटनाएं, बम ब्लास्ट, यहां पर समस्याएं होती रही और यहां की सरकार उसको रोकने में नाकाम रही आजादी के बाद से वर्तमान समय तक 2019 तक। और देश के अंदर बाकी क्षेत्रों में भी जहां पर भी आतंकवादी घटनाएं होती थी, उन सभी आतंकवादी घटनाओं के तार जो है ना लास्ट में जाकर के यहीं जुड़ते थे, जम्मू कश्मीर के अंदर ही कहीं ना कहीं। तो देश की इंटरनल सिक्योरिटी के लिए बहुत जरूरी था, आंतरिक सुरक्षा के लिए, देश के एकीकरण, देश की एकता के लिए बहुत जरूरी था कि जम्मू कश्मीर जो है उसको एक अलग से केंद्र शासित प्रदेश बनाया जाए जो डायरेक्ट सेंटर के अंडर में काम करे। वहां की स्थानीय, वहां के अलग से विधायिका की जो शक्ति है, सरकार है, उसको हम सुप्रीम नहीं बना सकते। उसको अगर स्वायत्तता रहेगी तो वो तो बर्बादी कर देगी। तो बर्बादी का माहौल था ही उस समय। सेंटर से हजारों करोड़ों की फंडिंग होती थी। आर्टिकल थ्री सिक्स, आर्टिकल 370, 370 विशेष राज्य का दर्जा दिया गया था वहां पर। इतनी फंडिंग जाती थी, इतना पैसा दिया जाता था कि अगर उस पैसे का सही यूज किया जाता ना तो जम्मू कश्मीर की कायापलट हो जाती, इतना बेहतरीन विकास हो जाता। लेकिन वो पैसा लगाया कहां गया? अलगाववादियों की सुरक्षा में। फाइव जेड प्लस सिक्योरिटी दे रखी है। को क्यों? क्योंकि आतंकवादी, अलगाववादी नेता है। अलगाववादी नेता क्या डिमांड करता है? जम्मू कश्मीर से भा, को भारत से अलग करो। सिक्योरिटी खतरा है किससे? जो लोग भारत का समर्थन करते हैं उससे खतरा है, जान का खतरा है, जेड प्लस सिक्योरिटी दो। Five star seven star hotel के अंदर ऑफिस बना करके दिया दिया जाता कि लो भाई, और उसका खर्चा भी दिया जाता कि लो ये सारा पैसा तुम्हारा गवर्नमेंट से मिलेगा। यात्राएं, विदेश यात्राएं करने का उसका सारा खर्चा गवर्नमेंट से। इनके बच्चे विदेशों में जाकर के अमेरिका, ब्रिटेन जैसे देशों में उच्च शिक्षा प्राप्त करने जाते, सारा खर्चा फंड यहां से मिल जाता। और जो नागरिक थे जिनको वास्तविकता में विकास की जरूरत थी, उनको क्या मिला?
तो ये समस्याएं थी, कुछ विसंगतियां थी जिसको दूर करने की आवश्यकता थी, और उसको आधार पर इन समस्याओं को दूर करने के लिए देश की आंतरिक सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए जम्मू कश्मीर और लद्दाख का विकास करने का उद्देश्य से केंद्र सरकार ने इसको केंद्र शासित प्रदेश के रूप में पुनर्गठित कर दिया। ठीक है, पार्लियामेंट में वो बिल आया था, वो पास हो गया, ये हुआ। तो जम्मू कश्मीर जो है इस आधार पर बन गया। अब जम्मू कश्मीर और लद्दाख जब दो अलग अलग केंद्र शासित प्रदेश बनाए गए तो जम्मू कश्मीर के अंदर पहले क्या थी, विधान सभा और विधान परिषद दोनों होती थी। तो जो विधान परिषद थी ना, विधान परिषद, इस विधान परिषद को समाप्त कर दिया गया और जम्मू कश्मीर में केवल विधायिका के तौर पर विधानसभा को बनाए रखा गया। ठीक है, विधानसभा विधानसभा को बना दिया और कहा कि ठीक है केवल विधानसभा रहेगी, और इसको दिल्ली पुडुचेरी की तरह ऐसा केंद्र शासित प्रदेश बना दिया गया जो है तो केंद्र के अधीन, लेकिन विधानसभा यहां पर भी रहेगी, प्रतिनिधित्व दे दिया गया। ये लद्दाख है, देखो लद्दाख मतलब खूबसूरत हसीन वादियां, और मतलब एक बार चले जाओ ना मतलब तो मन करता है कि बस जाओ, लेकिन आप उनकी वहां की कंडीशंस के साथ जो है ना एक तालमेल अधिक समय तक नहीं बिठा सकते हैं। बहुत ही कठोर जीवन है, लेकिन देखने में बड़ा बहुत बेहतरीन वादियां हैं, पहाड़ हैं, पेंगोंग झील है, बहुत सड़कें अच्छी हैं, खुला रोड, मैग्नेटिक हिल भी आप कई बार एक कॉन्सेप्ट सुनते हैं। बाइक पे निकलो कभी, अगर आप शौकीन हैं, थोड़े से एडवेंचर पसंद करने वाले हैं, मेरी तरह हैं कि फक्कड़ घुमंतु, जब मन किया बाइक उठाई निकल लिए। बुलेट इसीलिए मैं लेकर के रखता हूं कि मन किया उठाए और निकल लिए, दो तीन दिन चले गए। तो लद्दाख का टूर कभी करना आप बाइक से, जिंदगी का असली मजा और जिंदगी की वास्तविक चीजों को आपको समझोगे, रिस्क जानोगे, जान का खतरा भी जानोगे, रोमांच वो भी आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आप अपने आप को सेल्फ डिपेंडेंट बनना सीखोगे कि जब आप अकेले बाइक पर इतने लंबी यात्रा कर रहे हो तो क्या-क्या चीजों को, क्या-क्या एक्सपीरियंस आपके होते हैं। एज ए ह्यूमन बहुत बड़ा ग्रो करते हो, बहुत ज्यादा ग्रो करते हो अगर आप इस तरीके की यात्राएं करते हैं। तो करके देखना जरा जब लद्दाख में कभी भी जाओगे तो। ठीक है, अब इसके अंदर केंद्र शासित प्रदेश जब हमने देखे तो इसके प्रशासन की बात कर लेते हैं कि प्रशासन कैसे चलाया जाता है। ये बात तो क्लियर हो गई, आप लोगों ने देख लिया कि केंद्र शासित प्रदेशों को सेंटर के अंडर है, केंद्र के अधीन है। लेकिन क्या केंद्र डायरेक्ट प्रशासन करता है या उनके आधार पर कोई प्रतिनिधि है जो इसको प्रशासन करता है? तो इसको ध्यान में रखना कि भारत के अंदर केंद्र सरकार किसी पर्सन को, किसी व्यक्ति को नियुक्त करती है वहां पर, जो केंद्र शासित प्रदेशों का शासन संभालता है, जो उसका प्रमुख होता है मुख्य रूप से, और उसको अलग-अलग केंद्र शासित प्रदेशों में अलग-अलग नाम से जाना जाता है। हर केंद्र शासित प्रदेश में एक तरीके से नाम नहीं है। जैसे कि अगर मैं एग्जाम्पल के तौर पर बताऊं राज्य, तो राज्य का प्रमुख कौन होता है? मुख्य रूप से संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल है, राज्यपाल होता है। केंद्र शासित प्रदेशों के लिए राज्यपाल जैसा पद नहीं बनाया गया, लेकिन उसको अलग पद नाम दिया गया। इसीलिए कहा जाता है कि सभी केंद्र शासित प्रदेश एक ही श्रेणी के हैं, लेकिन उनकी प्रशासनिक पद्धति में समानता नहीं है। प्रत्येक केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन राष्ट्रपति द्वारा संचालित होता है, जो एक प्रशासक के माध्यम से किया जाता है। प्रेसिडेंट का सीधा कंट्रोल रहता है और वो प्रशासक के माध्यम से, उस प्रशासक को क्या बोलते हैं, ठीक है, केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासक राष्ट्रपति का एजेंट या अभिकर्ता होता है, न कि राज्यपाल की तरह राज्य प्रमुख। तो केंद्र शासित प्रदेशों का प्रमुख मुख्य रूप से राष्ट्रपति हुआ। जैसे राज्य का संवैधानिक प्रमुख राज्यपाल होता है, केंद्र शासित प्रदेशों में इस तरीके का पद नहीं है। इसमें एक राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में प्रशासक कार्य करता है और उसको अलग-अलग पदनाम दे दिए जाते हैं। जैसे उसको या तो उपराज्यपाल कह दिया जाएगा, या मुख्य आयुक्त कह दिया जाएगा, या प्रशासक कहा जाएगा, है ना। ल्यूटिनेंट गवर्नर आप बोलते हो, लेफ्टिनेंट गवर्नर। दिल्ली का केस आपने अगर देखा हो तो एलजी आता है बार बार वर्ड, एलजी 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 बनाम दिल्ली, एलजी बनाम केजरीवाल, इस तरीके के विवाद आपने बहुत देखे होंगे। तो इस एलजी का मतलब वो वाला एलजी नहीं है जो टीवी वगैरह देखते हो फिर, और जो पुराने एलजी के कैमरे वगैरह वॉशिंग मशीन यूज करते हो कंपनी, वो नहीं। इसका मतलब वही है lieutenant governor, governor, lieutenant governor Hindi में आप बोलते हो, उपराज्यपाल इसको कहा जाता है, ठीक है। और कुछ केंद्र शासित प्रदेशों में आपको प्रशासक देखने को मिलेंगे। तो इस समय अगर हम देखें कि उपराज्यपाल लेफ्टिनेंट गवर्नर किन क्षेत्रों में है, तो दिल्ली, अंडमान निकोबार द्वीप समूह, पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर और लद्दाख, यानी कि पांच केंद्र शासित प्रदेश भारत में ऐसे हैं, फाइव Union Territories इंडिया में ऐसी हैं जहां पर लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, उपराज्यपाल होते हैं। चंडीगढ़, दमन दीव, दादर नागर हवेली और लक्षद्वीप, इन तीनों में प्रशासक एडमिनिस्ट्रेटर होता है। और जो चंडीगढ़ का प्रशासक है ना, एडमिनिस्ट्रेटर, यानी कि जो पंजाब का गवर्नर, कोई भी पंजाब का राज्यपाल बनेगा वही चंडीगढ़ का भी प्रशासक होता है। ये व्यवस्था यहां पर की गई है। अब इसको समझिए, राज्यपाल किसी राज्य के राज्यपाल को राज्य से सटे केंद्र शासित प्रदेशों का प्रशासक नियुक्त कर सकता है। सेम जैसे कि पंजाब, पंजाब जरूरी नहीं है कि इन सभी केंद्र शासित प्रदेशों के लिए अलग से ही प्रशासक बनाए जाए। पंजाब में यह व्यवस्था है कि पंजाब का गवर्नर चंडीगढ़ का प्रशासक रहेगा, ठीक है, चंडीगढ़ का प्रशासक रहता है। तो ये राष्ट्रपति के पास पावर है कि, कि किसी राज्य के राज्यपाल को अतिरिक्त कार्यभार दे दे। अब ये इंपॉर्टेंट इशू बन जाता है, मुख्य मुद्दा यहां पर बन जाता है, सवाल यहां से आपका बनेगा प्रारंभिक परीक्षा के अंदर। और सवाल बड़े ध्यान से समझना, इस तरीके से सवाल आते रहे हैं। सवाल ये पूछ लिया जाएगा आपसे कि जब किसी राज्य का राज्यपाल किसी केंद्र शासित प्रदेश के प्रशासक के रूप में दायित्वों का निर्वहन करता है, तो ऐसे में वो इन दायित्वों का निर्वहन क्या राज्य की मंत्रिपरिषद के कहने पर करेगा? ये आपसे मैं हां या ना में पूछ रहा हूं, आप ये बताएंगे कि क्या ऐसा होता है, हां या ना? क्योंकि आमतौर पर राज्यपाल जो भी काम करता है वो उसके लिए वो मंत्रिपरिषद की सलाह लेता है। राज्य का जो मंत्रिपरिषद है वो उसको रिकमेंड करता है, उसी के आधार पर वो वर्क करता है। कुछ उसकी विवेकाधीन शक्तियां हैं वो अलग बात है, लेकिन बाकी काम जो है वो मंत्रिपरिषद के कहने पर करेगा। लेकिन अगर वो व्यक्ति किसी राज्य केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासक भी है तो उस केंद्र शासित प्रदेश का प्रशासन संभालते समय वो केवल और केवल राष्ट्रपति के आदेश सुनेगा, अपने राज्य की मंत्रिपरिषद को नहीं मानेगा, अपने राज्य की मंत्रिपरिषद की नहीं सुनेगा। इस हैसियत में राज्यपाल अपनी मंत्रिपरिषद के बिना स्वतंत्र रूप से कार्य करता है। ये इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रख लीजिए, इसको अंडरलाइन कर लीजिएगा, क्योंकि यहां से सवाल आपका बनेगा प्रारंभिक परीक्षा में भी और मुख्य परीक्षा में भी सवाल जब आता है तो ये चीज आपको बेसिक फैक्ट पता रहनी चाहिए। केंद्र शासित प्रदेश पुडुचेरी उन्नीस दिल्ली उन्नीस सौ बानवे और जम्मू कश्मीर में विधानसभा गठित की गई और मंत्रिमंडल मुख्यमंत्री के अधीन कर दिया गया। शेष यहां पर करेक्शन कर लेना है, बुक के अंदर थोड़ा सा अपडेट कर लेना है क्योंकि पुरानी है। तो यहां पर लिखा है शेष छह केंद्र शासित प्रदेश, तो इसको फाइव कर लेना है, फाइव करेक्ट आएगा, छह गलत हो जाएगा। हिंदी इंग्लिश दोनों की बुक में सेम ही दिया गया है क्योंकि पुरानी है तो अपडेट नहीं है, अपडेट कर लीजिए, मैं करा देता हूं। शेष पांच करना है, शेष पांच केंद्र शासित प्रदेशों में इस तरह की राजनीतिक संस्था नहीं है, परंतु केंद्र शासित प्रदेशों में इस तरह की व्यवस्था बनाने का यह अर्थ बिल्कुल नहीं है कि उन पर राष्ट्रपति व संसद का सर्वोच्च नियंत्रण कम हो गया। यह सवाल कई बार आता है और अभी हाल फिलहाल में सबसे बड़ा मुद्दा यही उठा दिल्ली को लेकर के, खास करके दिल्ली में अभी आपने देखा कि बहुत बड़ा एक घटनाक्रम चला और उस बड़े घटनाक्रम में कई सारे विवाद सामने निकल करके आए और उन कई सारे विवादों के अंदर अगर हम बात करते हैं तो सबसे प्रमुख विवाद यह आया कि क्या दिल्ली को पूर्ण राज्य का दर्जा दिया जाए, दूसरा क्या दिल्ली में जो विधायिका है जो विधानसभा है उसमें जो चुने हुए प्रतिनिधि हैं, जो एमएलए हैं, जो सरकार बनाते हैं, क्या उनकी बात ज्यादा मानी जाए या दिल्ली के जो उपराज्यपाल है, लेफ्टिनेंट गवर्नर है, एलजी है, उनकी बात ज्यादा मानी जाएगी? मुख्य कर्ता धर्ता कौन है, सरकार किसकी है, सरकार कौन है आखिरकार? ये एक बहुत बड़ा डिबेट उठा था और उस डिबेट का हाल फिलहाल में ही सुलझौता हुआ, सम, समाधान हो गया। पार्लियामेंट ने क्लियर कर दिया कि दिल्ली की सरकार का मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर, उपराज्यपाल, वहां की चुनी हुई सरकार नहीं, उपराज्यपाल ही यहां का प्रशासक है, वही यहां का हेड है, वो जो कहेगा वही काम होगा, उसकी असहमति से आप कोई भी काम नहीं कर सकते। ठीक है, तो इसका मतलब ये समझिए कि जितने भी केंद्र शासित प्रदेश हैं, चाहे फिर वो पुडुचेरी हो, चाहे वो जम्मू कश्मीर हो, फिर चाहे दिल्ली हो, जहां पर विधायिकाएं हैं, जहां पर विधानसभा है, उन तीनों ही केंद्र शासित प्रदेश में उपराज्यपाल ही प्रमुख है, उपराज्यपाल का ही कंट्रोल है। वहां की सरकार जो चुनी हुई सरकार है वो चाहकर भी उपराज्यपाल के ऊपर नहीं जा सकती, उसके आदेशों के खिलाफ नहीं जा सकती। ठीक है, हर मामले में उपराज्यपाल की परमिशन जरूरी है। अब इसको दो तीन चीजों को और यहां पर समझना है, यानी कि संसद और राष्ट्रपति का सर्वोच्च नियंत्रण रहा। अब एक और दूसरी चीज समझना है, सबसे पहले समझिए, अगर मैं आपको एक बात बताता हूं कि विधायिका वाले यूटी, विधायिका वाले यूटीज केंद्र शासित प्रदेश हैं, तो आप देखेंगे दिल्ली है सबसे पहले, फिर दूसरे नंबर पर पुडुचेरी है, तीसरे नंबर पर जम्मू एंड कश्मीर है। अब हम बात करते हैं राष्ट्रपति के इलेक्शन की, राष्ट्रपति के इलेक्शन की, राष्ट्रपति के चुनाव। तो राष्ट्रपति का चुनाव जब होता है तो इस चीज को समझना है आपको कि राष्ट्रपति के चुनाव में तीन तरीके के लोग भागीदारी करते हैं। एक लोकसभा के निर्वाचित सदस्य, दूसरा राज्यसभा के निर्वाचित सदस्य, तीसरे केंद्र शासित प्रदेश और राज्यों की जो विधानसभा है उसके निर्वाचित सदस्य। ठीक है, ये लोग भागीदारी करते हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ कि राष्ट्रपति के चुनाव में जो विधानसभा के लोग जो भागीदारी करते हैं, तो क्या इन तीनों केंद्र शासित प्रदेशों को राष्ट्रपति के इलेक्शन में भागीदारी मिली हुई है? यस और नो, सवाल ये बनेगा। अपडेटेड सवाल है, अभी आपसे पूछ लिया जाएगा कि क्या राष्ट्रपति निम्नांकित में से किस केंद्र शासित प्रदेश को राष्ट्रपति के चुनाव में प्रतिनिधित्व नहीं मिला है, और उसमें आपको विकल्प दिया जाएगा दिल्ली, दूसरा आपको दिया जाएगा पुडुचेरी, तीसरा दे दिया जाएगा अंडमान निकोबार द्वीप समूह, और चौथा आपको दे दिया जाएगा जम्मू कश्मीर।
इसमें क्या आंसर होगा ये मैं जानना चाहता हूं, आप लोग एक बार बताइए। आपको फिर एक कॉन्सेप्ट मैं क्लियर करता हूं, एक तथ्य, एक चीज, एक बदलाव जो है वो मैं आपका करेक्ट कराता हूं। जल्दी से आंसर दीजिए। कोई सा भी मेरा प्यारा मित्र जो अभी जागरूक है, जिंदा है, वो बताइए। चलिए तो मैं आपको बता देता हूं। तो इसमें केवल दिल्ली और पुडुचेरी को मिलेगा, जम्मू कश्मीर को नहीं मिलेगा। ठीक है, जम्मू कश्मीर जो है इसको नहीं मिलेगा। दिल्ली और पुडुचेरी को अभी तक मिला हुआ है। अब आप कहोगे कि सर अभी तो आप बोल रहे थे कि राष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा होती है, राज्यसभा होती है और प्लस में विधानसभाएं जो हैं, विधानसभा है, ठीक है, उनके निर्वाचित सदस्य, इन सभी के निर्वाचित सदस्य भागीदारी करते हैं। तो सर जम्मू एंड कश्मीर में भी तो विधानसभा है, वहां पर भी तो निर्वाचित सदस्य हैं, तो उनको क्यों नहीं दिया गया? तो उसका कारण समझिए। जब भी राष्ट्रपति के इलेक्शन की पद्धति में किसी को स्थान देना है या स्थान हटाना है तो उसके लिए आपको संविधान का संशोधन करना पड़ेगा, कॉन्स्टिट्यूशन का अमेंडमेंट करना पड़ेगा। बिना संविधान संशोधन किए ना तो आप राष्ट्रपति की इलेक्शन की पद्धति में बदलाव कर सकते हो, ना कोई चीज घटा सकते हो, ना ही कोई चीज बढ़ा सकते हो। तो राष्ट्रपति के चुनाव की पद्धति में अगर आप देखते हो जम्मू कश्मीर, क्योंकि ये बाद में बना है, ठीक है, अगर इसको ऐड करना है, इसको जोड़ना है, तो आपको पहले संशोधन करना पड़ेगा, संविधान में संशोधन करना पड़ेगा, और उस संविधान संशोधन के माध्यम से इनको भी भूमिका मिल जाएगी राष्ट्रपति के इलेक्शन के अंदर। अभी वर्तमान में हाल फिलहाल में 105वां संविधान संशोधन जल्दी ही होने वाला है, हो जाएगा, जिसमें राज्यों को अपनी ओबीसी की लिस्ट निर्धारित करने का अधिकार है, मिल जाएगा। और मेरे को लगता है कि 106वां या 107वां संविधान संशोधन जम्मू कश्मीर को लेकर के ही होगा कि उसको राष्ट्रपति के चुनाव में भागीदारी दी जाएगी, क्योंकि राष्ट्रपति के इलेक्शन अभी थोड़े ही समय के बाद प्रारंभ हो जाएंगे। रामनाथ कोविंद जी जो हैं, इनका कार्यकाल अब समाप्त होने वाला है कुछ समय के बाद, तो नए प्रेसिडेंशियल इलेक्शन होंगे, तो उसमें जम्मू कश्मीर को भी प्रतिनिधित्व मिलेगा। उसके लिए संविधान का संशोधन जो है वो हो सकता है यहां पर। ठीक है, इस चीज को देख लेते हैं। क्लियर? चलिए आगे चलते हैं, इसको आगे देख लेते हैं। संसद केंद्र शासित प्रदेशों के लिए तीनों सूचियों यानी कि राज्य सूची के विषय भी उन पर विधि बना सकती है। ठीक है, तो केंद्र शासित प्रदेश क्योंकि वो सीधे के सीधे सेंटर के अंडर में है, तो किसी भी सब्जेक्ट से रिलेटेड हो, चाहे वो समवर्ती सूची हो, राज्य सूची हो, किसी भी सूची को लेकर के मामला हो, उस पर कानून बना सकती है संसद। अब ऐसा नहीं है कि संसद ही बना सकती है, ठीक है, संसद तो बना ही सकती है, इसके साथ साथ जो दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर है, अगर हम बात करें ना कि फिर अगर संसद बनाएगी तो दिल्ली की विधायिका क्या करेगी, जम्मू एंड कश्मीर की क्या करेगी, पुडुचेरी की क्या करेगी, पुडुचेरी की क्या करेगी भाई। तो कानून बनाने का कार्य ये भी कर सकते हैं। किनके ऊपर अगर हम बात करें तो राज्य सूची और समवर्ती सूची, ठीक है। लेकिन केंद्र को भी अधिकार है और केंद्र ने बना दिया तो फिर तो इनका मामला खत्म, ये कुछ भी नहीं कर सकते। ये चीज समझते हुए चलना है। संसद की शक्ति का विस्तार पुडुचेरी, दिल्ली और जम्मू कश्मीर तक है, जबकि इनकी अपनी विधायिकाएं हैं। इसका अभिप्राय है कि किसी केंद्र शासित राज्य की अपनी विधायिका होने के बावजूद राज्य सूची के विषयों पर संसद की विधायिका शक्ति खत्म नहीं होती, ठीक। बाकी सारे मामले अगर आप देखोगे, राज्यों का मामला अगर आप देखोगे तो राज्य के मामले मामले में आपको ये चीज समझना, स्टेट के मामले में जब हम बात करते हैं ना, इसको समझाता हूं मैं आपको इस तरीके से, थोड़ा सा ध्यान से देखना। अगर हम राज्य सूची के विषय पर बात करते हैं, ठीक है, ठीक है, हम बात करते हैं कि राज्य सूची सूची के विषय विषय पर संसद संसद के कानून बनाने की शक्ति, कानून बनाने की शक्ति, इसको अगर आप देखोगे तो केवल पांच ही मामले ऐसे हैं, केवल पांच अपवाद हैं, जिन पांच अपवाद में केंद्र जो है राज्य सूची पर विषय बना सकता है, राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकता है। पहला, अगर अनुच्छेद तीन सौ बावन लागू हो राष्ट्रीय आपातकाल, दूसरा अनुच्छेद तीन सौ छप्पन लागू हो राष्ट्रपति शासन, तीसरा अगर दो या दो से अधिक राज्य, दो या दो से अधिक जो अधिक राज्य हैं वो खुद आग्रह करें संसद से कि भाई हमारे लिए कानून बना दो, तो बना सकता है। तीसरा, अगर चौथी की अगर हम बात करें तो राष्ट्र हित में राज्यसभा, ठीक है, राष्ट्र हित में राज्यसभा, राज्यसभा अगर संसद को अधिकृत करे, अथॉरिटी दे कि ठीक है भाई कोई सब्जेक्ट ऐसा है जो नेशनल इंटरेस्ट के लिए बहुत जरूरी है तो इस पर संसद कानून बनाए, तो फिर संसद बना सकता है। और पांचवा जो है वो अंतरराष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय संधि समझौते उसको एग्जीक्यूट कराना है, उसको लागू करवाना है, क्रियान्वित करना है, तो ऐसे में केंद्र की सरकार राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। इन मामलों के अलावा और कोई ऐसा फैक्टर नहीं है कि वो ये अपवाद हैं, ये पांच एक्सेप्शंस हैं। इन अपवादों के अलावा कोई ऐसा मामला नहीं है जिस पर संसद राज्य सूची के विषयों पर कानून बना सके। लेकिन जब केंद्र शासित प्रदेश की बात आती है, यूनियन टेरिटरी की बात आती है, तो केंद्र शासित प्रदेश के मामले में राज्य सूची के सभी विषयों पर बिना किसी अपवाद के संसद कानून बना सकती है। राज्यों के मामले में केवल इन पांच अपवादों में ही कर सकती है, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश में सभी, ठीक है, ये केवल पांच अपवाद हैं, केवल पांच अपवाद हैं, लेकिन केंद्र शासित प्रदेश के मामले में सब पर कर सकती है। ये एक इंपॉर्टेंट चीज है जो आपको समझना है, जो प्रारंभिक परीक्षा में आपसे सवाल पूछा जाएगा। सवाल ऐसे पूछा जाएगा, बड़े ध्यान से पूछिए, समझिएगा कि केंद्र राज्य संबंधों के संदर्भ में निम्नांकित कथनों पर विचार करें। पहला कथन, केंद्र संसद राज्य सूची किसी भी परिस्थिति में राज्य सूची के विषय पर कानून नहीं बना सकती, पहली स्टेटमेंट। दूसरा स्टेटमेंट, संसद राज्य सूची के संसद किसी भी समय राज्य सूची के किसी भी विषय पर कानून बना सकती है। तीसरा स्टेटमेंट, संसद केंद्र शासित प्रदेशों के संदर्भ में, विधायिका वाले केंद्र शासित प्रदेशों के संदर्भ में केवल पांच अपवादजनक परिस्थितियों पर ही राज्य सूची के विषय पर कानून बना सकती है। और चौथा स्टेटमेंट आपको दिया जाएगा कि केंद्र सरकार या संसद केंद्र शासित प्रदेश, विधायिका वाले केंद्र शासित प्रदेशों के लिए समवर्ती सूची एवं राज्य सूची के सभी विषयों पर किसी भी समय कोई भी कानून बना सकती है। अब आपको कहा जाएगा कि गलत कथन चुनिए और आपके विकल्प दे दिया जाएगा ए एक और दो गलत, बी दो और तीन गलत, सी एक दो तीन गलत और डी एक दो तीन चार गलत। इस तरीके से क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाएगा। तो आपको बेसिकली पता होना चाहिए कि पावर क्या है, राज्य सूची और केंद्र शासित प्रदेश, इन दोनों के संदर्भ में पार्लियामेंट की, संसद की शक्तियां क्या हैं। तो पहली तीन स्टेटमेंट गलत है, सीधी सीधी गलत होगी, केवल चौथी स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट रहेगी। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा सी, एक दो और तीन, ये यहां पर गलत हो गया। ठीक है, तो यहां से इस तरीके से सवाल आते हैं जो प्रारंभिक परीक्षा में बनेंगे और ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इस चीज को समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है।
यहां से क्वेश्चंस आने ही आने, क्योंकि हाल फिलहाल में इस तरीके की घटनाएं हुई हैं भारत के अंदर। दिल्ली का वाला मामला बड़ा हाईलाइटेड है और दिल्ली के मामले के कारण ये प्रारंभिक परीक्षा के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हॉट टॉपिक बन गया यूनियन टेरिटरी। इसको भी समझते हुए आपको चलना है, ठीक है। चलिए अगली चीज पर चलते हैं, अगले कॉन्सेप्ट पर चलते हैं। पुडुचेरी विधानसभा जो है वो राज्य सूची व समवर्ती सूची के विषयों पर विधि बना सकती है। इसी तरह दिल्ली भी राज्य सूची वह समवर्ती सूची के विषयों पर विधि बना सकती है, लेकिन दिल्ली के पास तीन चीजें नहीं है। दिल्ली को, दिल्ली की विधायिका को पावर दी गई है कि राज्य सूची के विषय पर कानून बनाए, लेकिन तीन मामलों में नहीं है। जो तीन सबसे इंपॉर्टेंट मामले हैं क्या है? लोक व्यवस्था, पुलिस और भूमि। यानी कि दिल्ली की सरकार को एकदम निहत्था कर दिया गया है, हाथ काट दिए गए हैं उसको। आप कोई भी काम करोगे, कोई भी विकास की योजना चलाओगे, उसके लिए आपके पास क्या होना चाहिए भाई? जमीन होनी चाहिए। जमीन होगी तभी तो काम करोगे। जमीन है नहीं दिल्ली की सरकार के पास। डीडीए होता है जिसको बोलते हैं दिल्ली डेवलपमेंट अथॉरिटी, सेंटर के अंडर में वर्क करता है। दिल्ली के पास ही नहीं तो दिल्ली की सरकार बेचारी कुछ भी काम करना चाहे तो कहां बनाएगी? नहीं बना सकती। केंद्र की अनुमति से ही काम होगा सारा का सारा। कानून व्यवस्था, उसको संभालने के लिए क्या चाहिए? पुलिस चाहिए कि नहीं? कोरोना में जो डंडे मार मार करके घर से निकल रहे थे घूमने फिरने के लिए, उनको अंदर डालने के लिए, कानून व्यवस्था बनाने के लिए पुलिस ने भूमिका निभाती है कि नहीं? ट्रैफिक मैनेज करना, सिक्योरिटी प्रोवाइड करना, बहुत सारी चीजें, वो पुलिस भी नहीं है दिल्ली के पास। दिल्ली की सरकार इसीलिए परेशान है, उसकी केंद्र के साथ इसीलिए भिड़ंत होती है कि भाई हमारे पास है क्या, कुछ भी तो नहीं है, ना जमीन है, ना पुलिस है, ना कानून व्यवस्था है, कुछ भी नहीं है। हर चीज के लिए सेंटर सरकार की एलजी की अनुमति पर निर्भर रहना पड़ता है, उपराज्यपाल की अनुमति पर। इसीलिए इनके बीच की टकराव होती रहती है। इसीलिए आप देखना जब भी दिल्ली का इलेक्शन होगा ना मेरे दोस्त, तो दिल्ली के इलेक्शन में जो चुनावी मुद्दा बनता है वो चुनावी मुद्दा बाकी राज्यों की तरह नहीं होते। यहां पर केवल वही मामलों पर चुनावी मुद्दा बनता है जो दिल्ली की सरकार के हाथ में है। बिजली, पानी, साफ सफाई, ठीक है, और सुरक्षा, स्थानीय स्तर पर सुरक्षा, स्वास्थ्य, शिक्षा, ये बुनियादी मुद्दे हैं और ये जरूरी भी हैं। यही सच में सबसे जरूरी चीजें भी यही हैं कि बुनियादी सुविधाएं आप तक पहुंचाई जाए। क्योंकि भारत में, पूरे भारत में कहीं पर भी इलेक्शन होगा तो वहां पर मुद्दा मिलेगा, फ्री में इतने लाख रुपए, फ्री में कार, फ्री में बंगला, इतना वो इतना ये।
और यहां पर आपको कहेगा कि फ्री बिजली, फ्री पानी, साफ सफाई करवा देंगे, ठीक है, आपके जो क्षेत्र एरिया वहां पर हेल्थ की सुविधाएं अच्छी कर देंगे, स्वास्थ्य सुविधाएं, स्कूल अच्छे कर देंगे, सरकारी स्कूलों का लेवल। तो दिल्ली का इलेक्शन होता तो यही मुद्दे बनते हैं और इन्हीं मुद्दों के बल पर दिल्ली की सरकारें बनती हैं और सरकार बन करके फिर वो वर्क भी उसने किया है ना, सरकारी स्कूलों की काया पलट कर दी, एकदम मॉडर्न प्राइवेट स्कूल जैसा स्कूल बनाए, हेल्थ के सेक्टर में, वेलफेयर के सेक्टर में काफी सारा काम हुआ। तो ये सारी की सारी चीजें, रीजन क्या है कि सरकार इससे आगे बड़ी घोषणाएं कर ही नहीं सकती क्योंकि उसके पास है ही नहीं, जमीन नहीं है, पुलिस नहीं है, लोक व्यवस्था नहीं है। ऐसे ही अगर हम बात करते हैं कि अंडमान निकोबार, राष्ट्रपति अंडमान निकोबार द्वीप समूह, लक्षद्वीप, दादर नागर हवेली, हवेली, दमन दीव, जम्मू एंड कश्मीर तथा लद्दाख में शांति, विकास व अच्छी सरकार के लिए विनियमन बन, बना सकता है। यानी कि यहां पर राष्ट्रपति को पावर दे दिया गया इन सब में, केवल आप पुडुचेरी और दिल्ली को छोड़ दो तो बाकी के जितने भी हमारे केंद्र शासित प्रदेश बन गए, बच गए, ठीक है, तो इन सब के अंदर आप देखना राष्ट्रपति को पावर दे दी गई, चंडीगढ़ को छोड़ करके, दिल्ली को छोड़ करके और पुडुचेरी को छोड़ करके बाकी के जितने भी पांच केंद्र शासित प्रदेश बच जाते हैं उन सभी में प्रेसिडेंट वो बहुत ज्यादा पावरफुल है, वो कोई भी कानून व्यवस्था बना सकता है गुड गवर्नेंस के लिए, अच्छी सरकार के लिए, विकास शांति के लिए, क्योंकि ये वो ऐसे क्षेत्र है ना जो बाकी मामलों में बाकी सारी यूनियन टेरिटरी से अलग है, या तो सामरिक रूप से बहुत महत्वपूर्ण है, या हमारी देश की सिक्योरिटी के लिए बहुत जरूरी है, या वहां पर आंतरिक सुरक्षा की गड़बड़ियां हैं, या वो सांस्कृतिक रूप से बहुत ज्यादा विभिन्न है पूरे देश के साथ, तो ऐसे में वहां पर विशेष व्यवस्थाएं बनाना जरूरी हो जाता है, वो पावर राष्ट्रपति को दे दी। पुडुचेरी में भी राष्ट्रपति विधि बना सकता है बशर्ते वहां विधानसभा विघटित हो गई हो या बर्खास्त हो। विधानसभा जब तक रहेगी तब तक राष्ट्रपति कानून नहीं बनाएगा, विधानसभा बर्खास्त होगी तो वहां पर भी राष्ट्रपति कानून बना सकता है। लक्षद्वीप इंडिया के यूनियन टेरिटरीज, इसको देखिए गजब है ना। लक्षद्वीप को भी अभी एक हाल फिलहाल में देखो यूनियन टेरिटरीज इसलिए भी इंपॉर्टेंट है क्योंकि लक्षद्वीप का मामला भी अब बहुत ज्यादा हाईलाइटेड है। दिल्ली वाला मामला तो आपने देख लिया, उसमें मामले का रिजल्ट आ गया कि दिल्ली की सरकार का मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर है, उपराज्यपाल है, लेकिन लक्षद्वीप को लेकर के भी भारत में इस समय बहुत बड़ी राजनीतिक उथल-पुथल चल रही है। बहुत सारे लोग सेव लक्षद्वीप, लक्षद्वीप को बचाओ, इस तरीके के स्लोगन लिखते हुए सोशल मीडिया पर या बाकी जगह पर देखते हुए मिल जाएंगे।
तो उसको देखने से आपको समझ में आएगा कि क्या समस्या है। लक्षद्वीप तो बड़ा शांति, बड़ा सही जगह है। तो उसको समझना कि जब यहां पर लक्षद्वीप देखते हो ना, तो इसी लक्षद्वीप के बिल्कुल इधर नीचे आपको मालदीव नाम के द्वीप, द्वीपीय देश जो है वो मिलेगा। अब मालदीव इत्तू से छोटे छोटे द्वीप हैं, लेकिन हिंद महासागर में उसकी अवस्थिति बहुत मजबूत है, बहुत सही जगह पर है और टूरिज्म से सारा पैसा कमाता है। पूरे लोग, पूरे विश्व के लोग टूरिज्म करने के लिए, घूमने फिरने के लिए मालदीव जाते हैं, फोटोशूट करने के लिए, घूमने, बीच पर रात बिताने के लिए, हनीमून के लिए, खूब पैसा बनाता है। जबकि सेम वैसे के वैसे द्वीप हमारे पास भी तो है, लक्षद्वीप। हमारे इंडिया के लोग मालदीव जा रहे हैं, खूब पैसा दे रहे हैं, इंडिया का पैसा वहां पर दे रहे हैं। तो इंडिया की सरकार का विजन ये है कि क्यों ना हम लक्षद्वीप में बुनियादी सुविधाएं विकसित कर दें, टूरिज्म जो है उसको लक्षद्वीप में बहुत अच्छे से डेवलप कर दें, क्योंकि सारी की सारी चीजें तो हैं ही, जो चीज मालदीव में वो सारी की सारी लक्षद्वीप में है। तो लक्षद्वीप को अगर हम वैसे डेवलप करेंगे तो पूरे विश्व के लोग जो ट्रेवल करके लक्ष्य मालदीव जाते थे वो लक्षद्वीप भी आएंगे, मैक्सिमम लोग इंडिया के लोग फिर लक्षद्वीप जाएंगे। थोड़ा कम पैसा खर्च करके आप जा सकोगे वहां पर, ज्यादा नहीं देना पड़ेगा। टूरिज्म से पैसा हम काफी अर्न कर पाएंगे, लक्षद्वीप का भी डेवलपमेंट होगा, इंडिया का भी डेवलपमेंट होगा। ये एक विजन लेकर के सरकार अभी चल रही है। इसको लेकर के अभी थोड़ा सा गतिरोध, विरोध बना हुआ है कि ये चीज करनी चाहिए कि नहीं करनी चाहिए, होगा कि नहीं होगा वो बाद की बात है, लेकिन ये विजन मैंने आपको बताया कि सरकार क्या विजन लेकर के चल रही है। और लक्षद्वीप क्योंकि हमारे लिए सामरिक रूप से भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि व्यापारिक मार्ग के ऊपर स्थित है हिंद महासागर के, और चाइना का जो वन बेल्ट वन रोड है जिसमें वो मालदीव को भी वो शामिल करता है, तो वो रास्ता भी लक्षद्वीप के पास से ही होकर के निकलता है। तो ऐसे में अगर लक्षद्वीप को हम डेवलप करते हैं, इसको थोड़ा सा और मजबूत बनाते हैं, तो हमारी स्थिति, हमारी मौजूदगी थोड़ा सा यहां पर बढ़ेगी इस क्षेत्र के अंदर। ये यहां पर है, ठीक है। आगे चलते हैं और देख लेते हैं। राष्ट्रपति द्वारा बनाई गई विधियों की शक्ति व प्रभाव संसद के अधिनियमों की ही तरह है और वह संसद के किसी अधिनियम को समाप्त या संशोधित कर सकता है। यह बहुत इंपॉर्टेंट पावर है। भारत के अंदर यह एग्जीक्यूटिव को पावर दे दी गई। संसद के अधिनियम को समाप्त करने की शक्ति क्या राष्ट्रपति के पास है? नहीं है, राज्यों के स्तर पर नहीं है। संसद के किसी अधिनियम को नल एंड वॉइड घोषित कर सकता है तो सुप्रीम कोर्ट घोषित कर सकता है, वो भी तब जब वो संविधान के मूल ढांचे का उल्लंघन करे। लेकिन इन केंद्र शासित प्रदेशों में जहां पर राष्ट्रपति को विशेष शक्ति दी गई अधिनियम बनाने की, तो अगर ऐसा कोई अधिनियम राष्ट्रपति बनाता है तो वही सर्वोच्च रहेगा, वही माना जाएगा। अब मान लेते हैं कि संसद ने इन केंद्र शासित प्रदेश, जो पांच केंद्र शासित प्रदेश मैंने आपको बताए, उनके लिए कोई कानून बना रखा है, कोई लॉ बना रखा है, कोई विधि बना रखी है। अब राष्ट्रपति को लगता है कि यार ना ये कानून काम का नहीं है, इसको नहीं बनाना चाहिए, इसको खारिज करके नई व्यवस्था बनानी चाहिए, तो राष्ट्रपति वो काम भी यहां पर कर सकता है। तो इन पांच केंद्र शासित प्रदेशों में राष्ट्रपति सुपर पावरफुल हो जाता है, वास्तविक शक्ति। अब आप कहोगे सर राष्ट्रपति, तो वास्तविकता में राष्ट्रपति नहीं, केंद्र सरकार इसके पीछे कार्य करती है, क्योंकि राष्ट्रपति की तो अपने मर्जी होती ही नहीं है ना, वो तो आर्टिकल 74 के अनुसार काम करेगा, अनुच्छेद 74 के अनुसार काम करता है। अनुच्छेद 74 क्या कहता है कि राष्ट्रपति भारत के जो मंत्री परिषद है, जिसका मुखिया प्रधानमंत्री होता है, उसकी सलाह मशविरा पर काम करेगा, उसी के अनुसार करना पड़ेगा। तो that mean ये पांच क्षेत्र, पांच केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जिनके अंदर केंद्र सरकार अपनी मर्जी से किसी भी तरीके का परिवर्तन कर सकती है, संसद की मंजूरी के, संसद के कानून बनाया हुआ हो या ना बना हुआ हो, कोई फर्क नहीं पड़ता, उसको ओवर कर सकती है, ठीक है, उसको ओवर पावर कर सकती है पार्लियामेंट को। तो ये भी एक अपवाद है, ये भी एक एक्सेप्शन है, इसको समझना है, ठीक है। उसी प्रकार जम्मू एवं कश्मीर की विधानसभा राज्य सूची, उसमें सार्वजनिक व्यवस्था एवं पुलिस को छोड़कर तथा समवर्ती सूची के अंतर्गत किसी विषय पर भी कानून बना सकती है। जैसे दिल्ली के लिए प्रावधान थे, सेम वैसे वैसे ही प्रावधान जम्मू कश्मीर के लिए भी किए गए। दिल्ली को तीन मामलों में अलग कर दिया गया, पुलिस और जमीन भी छोड़ दी गई, जमीन भी ले ली गई दिल्ली से। जमीन इसलिए ले ली गई क्योंकि केंद्र सरकार के अधीन रहेगा तो केंद्र सरकार को वहां पर चीजें बनाने, एस्टेब्लिशमेंट करने में मदद मिलेगी, क्योंकि देश की राजधानी है तो उसके लिए जरूरी है जमीन का होना, नहीं तो सरकार तो जमीन देगी ही नहीं कि राज्य की सरकार अगर केंद्र शासित प्रदेश की सरकार से पूछने लग जाओ तो। जम्मू कश्मीर के मामले में जमीन हमने दे दी, ठीक है, कि ठीक है तुम जमीन रखो, लेकिन पुलिस और सार्वजनिक व्यवस्था यानी कि लॉ एंड ऑर्डर जो है ना, वो कब्जे में है, वो कंट्रोल में है, किसके, वो सेंटर के कंट्रोल में है, वो वहां की विधायिका के पास नहीं रहेगा। संसद किसी केंद्र शासित प्रदेशों में उच्च न्यायालय की स्थापना कर सकती है या उसे निकटवर्ती राज्य के उच्च न्यायालय के अधीन कर सकती है। और ऐसा ही है, ये पावर है कि पार्लियामेंट चाहे तो हर यूनियन टेरिटरी के लिए एक हाई कोर्ट बना दे, और चाहे अगर उसको लगता है कि यार अलग से हाई कोर्ट बनाना ठीक नहीं है, जनसंख्या कम है, क्षेत्रफल कम है, तो किसी दूसरे राज्य के हाई कोर्ट के साथ जो उसके साथ में जुड़ता है उसके साथ जोड़ दे, उसके मामले वहां चले जाएं। तो भारत में ऐसा ही होता है। भारत में केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में अगर आप बात करोगे तो दिल्ली एकमात्र ऐसा केंद्र शासित प्रदेश था जिसके पास अपना खुद का अकेला हाईकोर्ट था, और वर्तमान में भी अकेला हाईकोर्ट वाला केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली ही है। हालांकि जम्मू कश्मीर भी आ गया है, ठीक है, लेकिन जम्मू कश्मीर जो है उसके साथ लद्दाख उसके अंतर्गत आता है, उसके ज्यूरिसडिक्शन में आता है। चंडीगढ़ में भी हाईकोर्ट है, लेकिन चंडीगढ़ का एकमात्र अपना अकेला नहीं है, वो पंजाब हरियाणा का हाईकोर्ट है, ठीक है। केवल दिल्ली ही ऐसा है एक केंद्र शासित प्रदेश जिसके पास अपना खुद का हाईकोर्ट है, जिसके अंदर कोई दूसरा केंद्र शासित प्रदेश या कोई राज्य सम्मिलित नहीं है। क्योंकि दिल्ली अपने आप में बहुत बड़ा है भाई, जनसंख्या दो करोड़ के करीब जनसंख्या है। देश के बहुत सारे राज्यों में जनसंख्या नहीं है इतनी जितनी दिल्ली, अकेले दिल्ली के अंदर जनसंख्या है। तो इसके मामले भी ज्यादा आते हैं, समस्याएं भी ज्यादा हैं। तो उन समस्याओं को सुलझाने के लिए यहां पर ये हाई कोर्ट बनाने की आवश्यकता थी, तो वो बनाई गई। और ये पार्लियामेंट सुप्रीम कोर्ट, जो ये हाई कोर्ट एस्टेब्लिशमेंट करने की जो पावर है, एस्टेब्लिश करने की शक्ति है, ये है संसद के पास, पार्लियामेंट के पास है। पार्लियामेंट इस तरीके का कार्य कर सकता है। दिल्ली ही एकमात्र ऐसा केंद्र शासित प्रदेश है जिसका स्वयं का उच्च न्यायालय है, उन्नीस सौ छियासठ से ही उसके पास है, ठीक है। दादर नागर हवेली, दमन दीव, ये बंबई हाईकोर्ट के पास उसके दायरे में है। इसको याद रख लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइंस हैं। ये लाइन मैं आपको बता देता हूं, ये इंपॉर्टेंट है, इसको याद करना है। ये भी इंपॉर्टेंट है, ये भी आपको याद करना है, इनको अंडरलाइन कर लेना है। यूनियन टेरिटरी वाला चैप्टर बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर्स में से एक वर्तमान समय में है, ठीक है, क्योंकि जिस तरीके की घटनाक्रम हुआ है उसके आधार पर Union Territories बहुत महत्वपूर्ण हो जाती हैं। दादरा और नागर हवेली, दमन एवं दीव, ठीक है, ये दोनों अब एक ही यूनियन टेरिटरी है, ये बंबई उच्च न्यायालय के दायरे में है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह जो है उसको आप देखोगे तो ये कलकत्ता, कलकत्ता हाईकोर्ट के अंतर्गत है। चंडीगढ़ है वो पंजाब हरियाणा के अंदर है, ठीक है। लक्षद्वीप जो है वो केरल हाईकोर्ट के अंतर्गत है। पुडुचेरी जो है वो मद्रास हाईकोर्ट के अंतर्गत है। इनके क्षेत्र में, इनके ज्यूरिसडिक्शन में आते हैं। अब आप जब मैप देखोगे तो आपको एक चीज समझिए, ये जितनी यूनियन टेरिटरीज हैं, खास करके लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार द्वीप समूह, अंडमान निकोबार द्वीप समूह वहां पर क्राइम रेट है ही नहीं, जीरो है। मतलब जिसको आप बोलते हो ना राम राज्य, इंडिया में आपने जो कॉन्सेप्ट सुना महात्मा गांधी वाला, उस तरीके की व्यवस्था अगर कहीं है तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में है। उसके दो तीन रीजन है, समझिए। एक तो कोई भी अगर वहां पर क्राइम करेगा, वहां के स्थानीय व्यक्ति, तो टूरिस्ट लोग जाना बंद कर देंगे। और अंडमान निकोबार की पूरी की पूरी व्यवस्था, अर्थव्यवस्था केवल और केवल टूरिज्म पर निर्भर करती है।
टूरिस्ट नहीं जाएंगे उनका डेवलपमेंट, उनका विकास काम नहीं होगा। तो टूरिस्ट तभी जाएंगे जब उनको सिक्योरिटी मिलेगी, सेफ रहेगा, सुरक्षा मिलेगी। तो वहां के लोगों में ये मैच्योरिटी का लेवल आ चुका है कि वह कितने गरीब से गरीब व्यक्ति हो, कितना भूखा हो, कितनी खराब सिचुएशन में हो, वो वहां पर कभी भी कोई क्राइम नहीं करता है। इस तरीके की एक अंडरस्टैंडिंग है। पुलिस वहां पर खाली है, मक्खी मारने के मक्खियां भी नहीं, ऐसे बैठी रहती है कि जैसे कुछ का, कोई तो काम आ जाए यार, कोई तो समस्या लेकर के आ जाए। इस तरीके की व्यवस्था होती है वहां पर, क्राइम ही नहीं है। और अगर कोई क्राइम कर भी लेगा तो जाएगा कहां से, बच करके भी तो नहीं जा सकता। द्वीप है, गिने चुने लोग होते हैं, हर व्यक्ति हर दूसरे व्यक्ति को जानता है। जैसे गांव होता है ना, गांव, गांव के अंदर एक किस सारे लोग एक दूसरे को जानते हैं, कोई भी घटना होगी तो सबको पता चलती है, कोई जा ही नहीं, बच ही नहीं सकता। ऐसे वहां पर हर कोई हर किसी को जानता है, जो वहां के द्वीप पर जो रहते हैं वो लोग। तीसरी चीज, अगर कोई मामला फंस गया तो उस मामला का निपटारा करने के लिए आपको हाई कोर्ट जाना पड़ेगा, कोर्ट में जाओगे। वो हाई कोर्ट कहां है? कोलकाता में। अंडमान से कोलकाता जाने में ही बहुत मोटा खर्चा लग जाएगा, आने जाने में ही, और बहुत मोटा समय लग जाएगा। जहाज से जाओगे, पानी के जहाज से जाओगे तो, हवाई जहाज से जाओगे तो बहुत मोटा खर्चा लग जाएगा। और एक बार कोर्ट के चक्कर में फंस गए तो आपको पता है कोर्ट किस तरीके से काम करता है, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख, तारीख पे तारीख मिली जज साहब। अब वो इतनी तारीखें मिल जाएंगे, वो बेचारे कैसे करेंगे। तो ये समस्याएं बहुत होती हैं। तो इन सब चीजों ने क्या किया कि अंडमान निकोबार द्वीप समूह में एक ऐसी व्यवस्था हुई कि क्राइम खत्म है, क्राइम है ही नहीं। आप करोड़ों से रुपया भरा बैग छोड़ करके आ जाओ, आपको पास वापस पहुंच जाएगा, लोग पहुंचा जाएंगे, देखो भैया आपके करोड़ों का बैग था, ये लो, ले लो। होता है, क्योंकि मैं तो वहां पर दो तीन बार जा चुका हूं, तो मैंने ये सारी चीजें एक्सपीरियंस की हैं, लोगों को देखा है, परखा है, बहुत सारी चीज। मजे से आप जा सकते हो, वो इतनी अच्छी जगह है। ठीक है, तो इतना मोटा पैसा और ये सारी चीजों सब के कारण कुछ अच्छा भी हो गया कि अंडमान एक ऐसी जगह भारत में जहां पर क्राइम नहीं है। सोचो अगर मेरे को कभी मौका मिले, लेकिन दिक्कत क्या है ना कि बहुत महंगी जगह है, सस्ती नहीं है, बहुत महंगी है, आपको रहना खाना पीना काफी महंगा पड़ जाता है। तो अगर कोई वहां पर काम नहीं कर रहा तो उसके लिए सर्वाइव करना बड़ा मुश्किल है। अगर वहां पर उनके पास जमीन जायदाद घर परिवार नहीं है तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा सर्वाइव करना। मेरा बस चलता तो मैं तो वहीं जाकर के बस जाता, अंडमान में ही, कहीं आता ही नहीं, है ना। लेकिन उतने पैसे नहीं है कि वहां पर जा करके रह सके। लेकिन वो जगह बहुत अच्छी है, बढ़िया जगह है, रहने लायक।
संविधान में अधिग्रहित प्रदेशों के प्रशासन के लिए अलग से उपबंध नहीं है, परंतु केंद्र शासित प्रदेशों के प्रशासन के संवैधानिक उपबंध अधिग्रहित क्षेत्रों के लिए लागू होते हैं। यानी कि अगर मान लेते हैं कि किसी इन फ्यूचर अगर आ, इन फ्यूचर अगर मान लो हमने कोई एरिया लिया, मान लेते हैं कि श्रीलंका के पास कोई द्वीप है उसने हमें दे दिया, या बांग्लादेश के पास कोई द्वीप है वो हमने उससे ले लिया, या बांग्लादेश का कोई एरिया ले लिया, अधिग्रहित कर लिया, तो उनके लिए भी यूनियन टेरिटरी वाले ही लोग कानून जो हैं वो एप्लीकेबल होते हैं। हाँ, वहां पर पोस्टिंग होती है, गवर्नमेंट जॉब कर सकते हो आप, वहां के लिए अलग से जॉब्स आप जाओगे, आप ट्राई कर सकते हो। एंड यूटीज के लिए जाओगे ना, एगमुट जो कार्डर होता है, है ना, Union Territories का जो कार्डर होता है, अगर उस कार्डर में अगर आप आईएएस बनते हो, उस कार्डर में आप बनते हो भाई, तो अंडमान जाने का भी मौका मिलेगा आपको, वहां पर भी पोस्टिंग मिलेगी। लेकिन बहुत सारे लोग, मैक्सिमम लोग जाना नहीं चाहते अंडमान में, एक रीजन है समझिए। हमारी जो सिविल सर्विसेज है वो जाते हैं देश सेवा के लिए कि देश सेवा करना चाहते हैं, लेकिन जैसे ही वो आईएएस बनते हैं तो वो चाहते हैं कि उनकी पोस्टिंग ऐसी जगह पर हो जहां पर थोड़ी सी मलाईदार चीजें हों। अगर यूनियन टेरिटरी में भी कहीं पर हो रहा है तो उनकी प्रमुख कोशिश रहती है कि दिल्ली, चंडीगढ़ इस क्षेत्र में या पुडुचेरी, इन क्षेत्रों में उनकी पोस्टिंग हो। अंडमान में जाओगे कुछ मिलेगा ही नहीं, नहीं है ठन ठन गोपाल, तो वहां पर पोस्टिंग कराना पसंद करते नहीं है लोग। मैक्सिमम लोग चाहते हैं कि जो गवर्नमेंट ऑफिसर हो कि कोई घूम करके आ जाएंगे, हनीमून मना करके आ जाएंगे, छुट्टियां बिता करके आ जाएंगे, लेकिन पोस्टिंग नहीं लेंगे। बहुत कम लोग पोस्टिंग वहां पर लेना पसंद करते हैं। तो ये एक मामला है वहां पर, ये जो चीज आपको यहां पर समझनी है। जितने भी दोस्त लाइक शेयर करते आओ यार, आपके लिए इतनी रात में भी दम लगा करके मेहनत से आपको पढ़ा रहे हैं, और अगर आप लाइक शेयर करते रहोगे, फैलाते रहोगे, तो आपके लिए रात के लिए भी मैं क्लासेस लेकर के आ सकता हूं। हमें इतनी कैपेसिटी है कि दिन भर रात भर पढ़ा सकते हैं, बस हमें तो आप लोग को साथ मिलना चाहिए, ऑडियंस मिलनी चाहिए, पढ़ा सकते हैं। तो रेगुलर पढ़ा देंगे। और भी बहुत सारे मेन मेन टॉपिक्स जो है मैं आपके लिए रेगुलर कराता रहूंगा, लेकिन आप लाइक शेयर करा करें, इनको भेजें। इतनी रात में आकर के कोई मेहनत करके आपके लिए कोई कराएगा नहीं इतनी एनर्जी के साथ, ठीक है। लेकिन क्योंकि आप लोग रात में लेट सोते हो तो थोड़ा सोचा चलो आपके समय का सदुपयोग करा दिया जाए, वो हम कर देते हैं। ये देखो दादर नागर हवेली, उसका वेलकम वाला गेट था। दिल्ली के लिए विशेष उपबंध, इसको समझिए, ये एक मामला है जो काफी इंपॉर्टेंट है, जो आपको जानना चाहिए कि दिल्ली के लिए क्या-क्या विशेष उपबंध है, किस तरीके के स्पेशल प्रोविजंस दिल्ली के लिए किए गए।
जब भी हम दिल्ली की बात करते हैं ना, तो उन्नीस सौ इक्यानवे में उनहत्तरवें संविधान संशोधन विधेयक में केंद्र शासित प्रदेश दिल्ली को विशेष दर्जा या हैसियत प्रदान की गई और इसको राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली एनसीटी दिल्ली का दर्जा दिया गया और लेफ्टिनेंट गवर्नर यानी कि एलजी उसको प्रशासक बनाया गया। विधानसभा भी बनाई गई कि विधानसभा भी रहेगी, ठीक है। तो और विधानसभा के लिए कुछ विशेष रूल रेगुलेशन बनाए गए। अब इस चीज को समझिएगा बड़े ध्यान से। बाकी के राज्यों में विधानसभा होती है और दिल्ली और जम्मू कश्मीर की जो विधानसभा होती है इनके अंतर्गत, इनके अंदर बहुत सारे डिफरेंस, बहुत सारे अंतर आपको देखने को मिलेंगे। उन अंतर को मैं आपको यहां पर एक्सप्लेन करता हूं। जो दिल्ली की जो विधानसभा है इसकी क्षमता सत्तर सदस्य है, ठीक है। लोग सीधे चुनते हैं एमएलए को डायरेक्ट, जैसे आम जगह पर होते हैं। सत्तर सीटें यहां पर हो सकती है। ये दिल्ली का एरिया है, ये दिल्ली का मैप है। इंडिया के मैप में आप देखोगे तो बिल्कुल यहां पर आपको यहां पर मिलेगा। और ये दिल्ली अलग-अलग जिलों में यहां पर बटा हुआ है। फोटो देखोगे तो आप यही फोटोज ज्यादातर देखने को मिलती हैं। इंडिया गेट, लाल किला या राष्ट्रपति भवन के सामने से मोटरसाइकिल चलाते हुए, घूमते हुए, या बारिश है ना, मेरा यार हंस रहा है बारिश की जाए, तो उस बारिश में यहाँ पर झूमते नाचते हंसते मुस्कुराते लोग, उसकी फोटो अखबार में छपती है कि बारिश में नृत्य करती हुई नव युवतियां, हमारे फोटोग्राफर भाई साहब इस तरीके से फोटो खींच करके न्यूज़पेपर में डालते हैं। थ्री इडियट्स का आपने सीन देखा होगा, स्कूटी के ऊपर जो एक बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं, सरमन जोशी के जो पापा है वो बीमार होते हैं तो उसको हॉस्पिटल लेकर के जाते हैं, तो स्कूटी के ऊपर जो दौड़ाया जाता है वो यहीं इसी क्षेत्र से दौड़ाया जाता है। तो एरिया काफी बढ़िया है ये। तो दिल्ली के लिए प्रावधान कुछ अलग है, इस चीज को समझिए। यूनियन टेरिटरी इलेक्शन तो भारतीय निर्वाचन आयोग ही कराएगा, सीधी सी बात है। यूनियन टेरिटरी हो या राज्यों की सरकारें हो, लोकसभा और विधानसभा के चुनाव भारत निर्वाचन आयोग ही करता है, ठीक है। अब इस चीज को आपने देख ही लिया कि विधानसभा को राज्य सूची व समवर्ती सूची के विषयों पर विधि बनाने का अधिकार है, लेकिन तीन मामलों में उसके पास शक्ति नहीं है। किसके? लोक व्यवस्था, पुलिस और भूमि। ये आपको जस्ट थोड़ी देर पहले समझा दिया, तो दोबारा से यहां पर एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, ठीक है, कि क्या है। क्योंकि अगर इन मामलों में आप देखोगे तो संसद ने अगर कोई कानून बनाया है, इन तीन मामलों में तो केवल संसद ही कानून बना सकता है। इसके अलावा बाकी सभी क्षेत्रों में, बाकी सभी विषयों पर भी अगर संसद ने कानून बनाया तो वो विधानसभा के कानून से ज्यादा शक्तिशाली रहेगा। अब ये इंपॉर्टेंट है, ये लाइन समझिएगा। मंत्रिमंडल की संख्या विधानसभा की कुल संख्या का दस प्रतिशत है। समझिए मेरे दोस्त इसको। पूरे भारत के अंदर अगर हम बात करें, राज्यों के अंदर अगर किसी भी राज्य को लोगे तो उसमें मंत्रिपरिषद की संख्या जो है वो पंद्रह परसेंट होती है। वहां की जो विधानसभा है उस विधानसभा की कुल संख्या के पंद्रह परसेंट होती है।
संसद में भी यही रूल है और राज्यों की विधानसभाओं में भी यही रूल है, लेकिन दिल्ली और जम्मू कश्मीर, ठीक है, इसके अंदर जम्मू एंड कश्मीर को भी जोड़ लीजिए, ये दो केंद्र शासित प्रदेश भारत के अंदर ऐसे हैं जहां की विधायिकाएं जो हैं, जहां की विधानसभाएं हैं, उसमें जो मंत्रिमंडल इनका बनता है वो केवल टेन परसेंट हो सकता है विधानसभा का। अब दिल्ली में विधानसभा की सीटें कितनी हैं? सत्तर। तो इसका मतलब कितने मंत्री हो सकते हैं? केवल सात। अब इतना बड़ा दिल्ली, इतने सारे लोग, दो करोड़ के करीब लोग, कितने सारे डिपार्टमेंट, और कितने आदमी थे कालिया? केवल सात, मैक्सिमम सात हो सकते हैं। तो एक ही मंत्री के पास कई कई सारे डिपार्टमेंट देखने को मिलेंगे। आप देखना, अरविंद केजरीवाल, मनीष सिसोदिया, इन दोनों के पास ही पांच पांच छह छह सात सात विभाग देखने को मिल जाते हैं, कई सारे विभाग। एक ही व्यक्ति बेचारा घूम घूम करके घूम घूम कर सारे कामों को देख रहा होता है, हर चीज को देखना पड़ता है, क्योंकि केवल सात ही हो सकते, ज्यादा हो ही नहीं सकते। बाकी जगह पर पंद्रह परसेंट गए, और इसमें भी सीएम इंक्लूड है, मुख्यमंत्री इंक्लूड है, मुख्यमंत्री को मिलाकर के दस प्रतिशत, उसको हटा करके नहीं। तो दिल्ली में बेचारे मुख्यमंत्री के साथ, केजरीवाल के साथ छह और मिनिस्टर होते हैं, टोटल सात लोग रहते हैं। वो दुखी रहते हैं, कार्यभार बहुत ज्यादा है, वर्क बट काम बहुत ज्यादा हो जाता है, उसको मैनेज करना बड़ा मुश्किल आ जाती है। ये चीज एक प्रॉब्लम है। तो जम्मू कश्मीर और दिल्ली, ये दो अपवाद हैं, दो एक्सेप्शन है इस मामले का। जो पंद्रह परसेंट की संख्या हमने रखी है मंत्रिपरिषद की कुल संख्या की, वो दिल्ली और जम्मू कश्मीर में दस प्रतिशत है। ठीक है, अब नियुक्ति की बात करते हैं, इसको समझिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट चीज है कि राष्ट्रपति मुख्यमंत्री को नियुक्त करता है, न कि उपराज्यपाल। इसको बड़े ध्यान से समझिएगा, मैं आपको यहां पर बात करता हूं जब भी भारत में नियुक्ति की बात करते हैं, इसको बड़े ध्यान से समझना मेरे प्यारे दोस्त। जब हम यहां पर मुख्यमंत्री की नियुक्ति की बात करते हैं, चीफ मिनिस्टर, और मुख्यमंत्री किसका, अगर किसी भी राज्य का है, कोई भी राज्य, तो उसकी नियुक्ति कौन करेगा? इसकी नियुक्ति करेगा राज्यपाल। भारत में कोई भी राज्य हो, उस राज्य में अगर मुख्यमंत्री बनता है, विधानसभा है जहां पर सभी राज्यों में है, उस, उस राज्य के मुख्यमंत्री की नियुक्ति राज्यपाल करता है। लेकिन दिल्ली, भारत में तीन ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर विधानसभाएं हैं, लेकिन वो राज्य नहीं है, केंद्र शासित प्रदेश है। ठीक है, तो अगर हम मैं बात करूं केंद्र शासित प्रदेश, केंद्र शासित प्रदेश विधानसभा वाले, विधानसभा वाले ना, ब्रैकेट में थोड़ा शॉर्ट है, समझने में आसान हो जाता है। इंडिया में ऐसे सब टाइटल दिए जाते हैं, जैसे आप लोग कुछ दुकान वुकान खोलते हो या अपनी पहचान दिखाते हो ना, मिष्ठान भंडार ना, राधे मिष्ठान मिष्ठान भंडार, बीकानेर वाले, मेरठ वाले है ना, राजू मलाई क्रीम, बनारस वाले, इस तरीके से। तो हमारे देश में तीन केंद्र शासित प्रदेश हैं, दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर, जहां पर विधानसभा है। अब जब यहां पर नियुक्ति की बात आएगी तो यहां पर भी उपराज्यपाल तो है ही, जो प्रमुख है, जो वहां पर मेन सरकार होती है। तो वहां पर नियुक्तियों के मामले की जब हम बात करते हैं तो यहां पर अगर मुख्यमंत्री होगा तो इसकी नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा हमेशा। नियुक्ति हमेशा राष्ट्रपति करेगा, उपराज्यपाल नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति के सीधे कंट्रोल में, सीधे नियंत्रण में हमारे केंद्र शासित प्रदेश होते हैं। उपराज्यपाल और जो प्रशासक हैं वो राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में कार्य करते हैं, ठीक है, एक उसके एजेंट के रूप में, उसके एक प्रतिनिधि के रूप में कार्य करते हैं। मेन पावर जो है वो प्रेसिडेंट के पास होती है। अब नियुक्ति तो राष्ट्रपति करेंगे, लेकिन शपथ का संचालन होता है, शपथ भी होती है, ठीक है, शपथ संचालन, इसको समझिए। तो शपथ संचालन है ये उपराज्यपाल करेंगे। जो ओथ सेरेमनी कंडक्ट करवाई जाती है, संचालन किया जाता है, वो उपराज्यपाल करते हैं। लेकिन जब अपॉइंटमेंट की बात आएगी तो अपॉइंटमेंट करने वाली अथॉरिटी प्रेसिडेंट होते हैं, राष्ट्रपति होते हैं। ये दो चीजें समझनी है, क्योंकि यहां से सवाल पूछा जाता है। सवाल ऐसे पूछा जाएगा कि जम्मू कश्मीर के मुख्यमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा, और विकल्प दे दिया जाएगा आपको राष्ट्रपति, उपराज्यपाल, राज्यपाल, भारत के प्रधानमंत्री। तो हवा हवाई हो जाओगे। और मुख्यमंत्री है, मुख्यमंत्री तो राज्यपाल करते हैं या उपराज्यपाल करते हैं। लेकिन वहां पर मामला दिया है कि जम्मू कश्मीर, और आपको दिमाग में यह भी सवाल आएगा कि जम्मू कश्मीर ही क्यों पूछा, या दिल्ली ही का नाम क्यों दिया, या पुडुचेरी का ही नाम क्यों दिया, बाकी जगह का नाम क्यों नहीं दिया। तो उसका सिंपल सा मतलब, सिंपल सा अर्थ यह है कि एग्जामिनर आपका कॉन्सेप्ट टेस्ट करना चाह रहा है, वो ये जानना चाह रहा है कि क्या आपको पता है कि भारत के अंदर विधानसभा वाले केंद्र शासित प्रदेश भी हैं और उनके अंदर नियुक्ति की व्यवस्था जो है वो अलग है राज्यों के मुकाबले। तो राष्ट्रपति कर देना आपसे, यहां से सवाल इसी तरीके से बनता है, ठीक है, ये आपको देखना है। और जब एक बार मुख्यमंत्री की नियुक्ति हो जाती है, अपॉइंटमेंट हो जाती है, तो अपॉइंटमेंट होने के बाद जो अन्य मंत्री हैं, जो अदर मिनिस्टर हैं, इनकी नियुक्ति राष्ट्रपति मुख्यमंत्री की सलाह पर करते हैं।
और मंत्री राष्ट्रपति के प्रसाद पर्यंत पद पर रहते हैं। इसका मतलब यह है कि जब मुख्यमंत्री चाह, चाहे तो राष्ट्रपति को सिफारिश करके, रिकमेंड करके किसी भी मिनिस्टर को हटवा सकता है और किसी भी मिनिस्टर को अपॉइंट कर सकता है। सेम वही प्रोविजन जो बाकी जगह पर चलता है। ठीक है, मंत्रिमंडल सामूहिक रूप से विधानसभा के प्रति उत्तरदायी है, यानी कि विधानसभा में बहुमत नहीं तो सर, उनकी सरकार गिर जाएगी। इस चीज को मंत्रिमंडल मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में उपराज्यपाल द्वारा स्वविवेक से लिए गए निर्णयों को छोड़कर बाकी सभी कार्यों में सहयोग व सहायता करती है, लेकिन उपराज्यपाल व मंत्रिमंडल में किसी मुद्दे पर टकराव होने पर उपराज्यपाल उसे राष्ट्रपति के पास भेज सकता है। यह मुद्दा है एलजी और बनाम दिल्ली राज्य, उसका जो विवाद, जो टकराव चला, वो मुद्दा यहां पर जुड़ता है। काफी टाइम तक दिल्ली को लेकर के ये उथल पुथल रहा, ये मामला सुर्खियों में रहा। बहुत सारी सरकारें आई और गई, कांग्रेस की सरकार भी आई, बीजेपी की सरकार भी आई, आम आदमी पार्टी की सरकार भी आई। हर प्रकार की सरकारें जब भी इलेक्शन होता तो इलेक्शन से पहले इसी चीज के ऊपर फोकस करती थी कि दिल्ली को हम पूर्ण राज्य का दर्जा दिलवाएंगे। उनको पता था कि मिलेगा तो नहीं, लेकिन क्योंकि भारत की राजनीति है तो भारत की राजनीति में वादा करना भी जरूरी है, ठीक है। और वादा कर दो, वादा करके निभाओ ना निभाओ उससे फर्क नहीं पड़ता, वादा करना जरूरी है। तो ये चीज हुआ। लेकिन वर्तमान की सरकार आई तो उसके ऊपर ये प्रेशर था कि जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा, है ना, जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। तो वर्तमान की सरकार ने ये कोशिश की कि दिल्ली में क्योंकि चुनी हुई सरकार भी है तो हर मामले को हम एलजी से पूछ करके ही क्यों करें, उपराज्यपाल से पूछ करके क्यों करें, क्योंकि लोगों ने तो हमें चुना है ना भाई, लोगों ने तो हमें वोट दिया, हम लोगों के लिए कार्य करते हैं। ऐसे में उपराज्यपाल यहां पर हमारे सर के ऊपर एक ऐसी शक्ति बैठ गया है, तानाशाह प्रकार की डंडा लेकर के, कि उसकी मर्जी के बिना हम कर ही नहीं सकते। तो इस मामले को लेकर के कानूनी विशेषज्ञों में और बाकी जगह पर, कोर्ट में, हर जगह पर बहुत बहस हुई। और अब जब सरकार और के, आ, दिल्ली की सरकार और केंद्र, इनके बीच में मामला गरमाने लगा तो काफी सारी अफवाहों का मार्केट भी गर्म होने लगा और मुद्दा बनने लगा। कुछ बोलने लगे कि हम तो राज्य का दर्जा चाहते हैं लेकिन सरकार नहीं दे रही, केंद्र सरकार नहीं दे रही, हमें डेवलपमेंट नहीं करने दे रही, विकास नहीं करने दे रही। तो ऐसे में थक हार करके केंद्र सरकार ने इस मामले को क्लियर कर दिया, final, full and final stop कर दिया, स्टॉपेज करते हुए क्लियरली बोल दिया कि दिल्ली में सरकार का मतलब उपराज्यपाल ही है, दिल्ली की जो चुनी हुई सरकार है वो सरकार नहीं, सरकार का मतलब लेफ्टिनेंट गवर्नर।
जिस जो कि राष्ट्रपति के एजेंट के रूप में, प्रतिनिधि के रूप में वहां पर है, वही दिल्ली की सरकार है। अंतिम निर्णय एलजी का ही होगा, क्योंकि ये केंद्र शासित प्रदेश है और इसको पूर्ण राज्य का दर्जा नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि दिल्ली राष्ट्रीय राजधानी है, देश की राजधानी है, तो देश से संबंधित सबसे महत्वपूर्ण निर्णय और कार्य दिल्ली में ही किए जाते हैं, संसद दिल्ली में है। तो ऐसे में अगर राज्य बना दिया जाएगा तो कानून व्यवस्था की समस्या आ जाएगी और शासन प्रशासन ढंग से नहीं चल पाएगा। इसलिए जरूरी है कि ये एक ऐसा क्षेत्र है जो केंद्र के डायरेक्ट अधीन में रहे। स्थानीय लोगों की सुविधाओं के लिए, मूलभूत सुविधाओं के लिए हम सरकार को कुछ छूट दे सकते हैं, अधिकार दे सकते हैं सरकार बनाने की, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि वो केंद्र के साथ इस मामले पर टकराने लग जाए कि हमें, हम ही शक्तिशाली हैं। वो हमेशा लेफ्टिनेंट गवर्नर के अंतर्गत अधीन ही रहेंगी, एलजी के अधीन रहेंगी। ये मामला अब क्लियर हो गया है, ठीक है। ये नया एक्ट आ गया है, उस नए एक्ट के बाद अब दिल्ली की सरकार का मतलब एलजी, ठीक है, उपराज्यपाल। बाकी अब सब शांत हो गए, अब ये झगड़ा ही समाप्त, खत्म हो गया। अब इस तरीके का झगड़ा बाकी किसी केंद्र शासित प्रदेश में भविष्य में उठेगा भी नहीं, क्योंकि ये मामला सबके ऊपर लागू हो गया। पुडुचेरी, जम्मू कश्मीर और दिल्ली, जहां पर तीनों जगह पर विधानसभा है, अब उन तीनों ही जगह पर लेफ्टिनेंट गवर्नर जो है, हमारे उपराज्यपाल जो है, वही अंतिम सत्ताधारी व्यक्ति है, उन्हीं की मर्जी चलेगी और कोई कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। तो ऐसे स्थिति में जब क्षेत्र का प्रशासन उपरोक्त उपबंधों के अनुसार नहीं हो पा रहा हो तो राष्ट्रपति उपरोक्त उपबंधों को खारिज कर सकता है और क्षेत्र के प्रशासन के लिए आवश्यक उपबंध बना सकता है। अल्टीमेटली का मत कहने का मतलब सुपर पावर जो है वो सेंटर के गवर्नमेंट के पास आ गई। राष्ट्रपति का अभिप्राय यहां पर केंद्र सरकार से ही लेना, क्योंकि राष्ट्रपति अपनी मर्जी से कार्य नहीं करता है, वही करता है, केंद्र सरकार के कहने पर ही करता है। दूसरों, दूसरे शब्दों में संवैधानिक विफलता की स्थिति में राष्ट्रपति उस क्षेत्र में अपना शासन लागू कर सकता है, ठीक है। ऐसा उपराज्यपाल द्वारा भेजी गई रिपोर्ट के आधार पर होता है। यह उपबंध अनुच्छेद 356 के समान है, जिसके तहत राज्यों में राष्ट्रपति शासन लागू लगाया जाता है। अगर आपसे सवाल कभी पूछ लिया जाए कि क्या केंद्र शासित प्रदेश जो ऑलरेडी सेंटर के अंडर में है, क्या वहां पर भी राष्ट्रपति का शासन लागू हो सकता है, तो बिल्कुल हो सकता है, क्योंकि केंद्र शासित प्रदेश जिनमें विधायिकाएं हैं, तीन विधायक, बाकी तो सारे राष्ट्रपति के अधीन है डायरेक्ट, ये भी राष्ट्रपति के अधीन है, लेकिन यहां पर तीन केंद्र शासित प्रदेश में विधायिका भी है, जम्मू कश्मीर, पुडुचेरी और आ, दिल्ली। तो ऐसे में अगर यहां की जो सरकार है, विधायिका जहां पर जिसमें सरकार बनती है, अगर वो नहीं कर रही काम ढंग से, असफल है, ठीक है, संवैधानिक विफलता है, केंद्र के आदेशों का पालन नहीं कर पा रहे हैं, संविधान का उल्लंघन कर पा रहे हैं, तो इन क्षेत्रों में भी राष्ट्रपति शासन लागू हो जाएगा, तो यहां की जो सरकार है वो भी बर्खास्त हो जाएगी, खत्म, मामला खत्म। तो सेंटर अल्टीमेटली केंद्र शासित प्रदेशों के मामले में केंद्र बहुत ज्यादा पावरफुल है, उसकी शक्ति के बराबर कोई है ही नहीं, किसी मामले में टक्कर नहीं दे सकते आप उसको, ठीक है। उपराज्यपाल जो सभा के सत्र में नहीं होने के दौरान अध्यादेश को प्रख्यापित करने का अधिकार होता है, ठीक है। जिस तरीके से राज्यों में राज्यपाल, केंद्र के स्तर पर राष्ट्रपति वो ऑर्डिनेंस ला सकते हैं अगर विधायिका का सत्र नहीं चल रहा होता है, ऐसे ही केंद्र शासित प्रदेशों में भी दिल्ली, पुडुचेरी और जम्मू कश्मीर जहां पर विधायिका है, विधानसभा है, अगर उसका सत्र नहीं चल रहा, सेशन में नहीं है, तो महत्वपूर्ण कामों को करने के लिए अध्यादेश लाया जा सकता है। और अध्यादेश जो है बिल्कुल आप देखोगे एक सामान्य कानून जैसी ही शक्ति रखता है, पावर रखता है। और अगर आ, किसी अध्यादेश का प्रभाव उतना ही होता है जितना प्रभाव सभा द्वारा पारित किसी अधिनियम का होता है, ठीक है। ऐसे प्रत्येक अध्यादेश को सभा के पुनः संवेद होने के छह सप्ताह के भीतर अवश्य अनुमोदित कर लेना चाहिए। अधिकतम अवधि इसकी भी छह महीने, छह महीने और छह हफ्ते होती है, छह हफ्ते होती है, ठीक है। इस दौरान में इसको विधानसभा से पारित करवाया जाना जरूरी है, नहीं तो वो खारिज हो जाएगा। सेम वही प्रावधान जो केंद्र के स्तर पर बाकी चीजों में, तो वही प्रावधान यहां पर भी है ऑर्डिनेंस को लेकर के। अब आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि ऑर्डिनेंस जो है, आर्टिकल जो अध्यादेश है, वो किस किस आर्टिकल के अधीन लाए जाते हैं। राष्ट्रपति, क्या केवल राष्ट्रपति आदेश अध्यादेश ला सकता है या राष्ट्रपति के अलावा राज्यपाल वो भी अध्यादेश ला सकता है? अगर ला सकते हैं तो सभी लोग जल्दी से आर्टिकल बताइए कि कौन कौन से आर्टिकल हैं जिसमें ऑर्डिनेंस लाया जाता है, जल्दी से बताइए सारे के सारे मेरे लोग। राष्ट्रपति किस अनुच्छेद से अध्यादेश लेकर के आता है और राज्यपाल वो किस अनुच्छेद से अध्यादेश लेकर के आता है, जल्दी से। तो अभी ये जिसने भी आंसर दिया 123 उसका करेक्ट है प्रधानमंत्री के लिए। जो भी आंसर देंगे मेरे दोस्त, दो तीन ही लोग दे रहे हैं, बाकी तो दे ही नहीं रहे। मोहित आदर्श उनके अलावा बाकी सो गए लगता है। लड्डू राठौड़ तीसरे भी जागे हुए हैं, बाकी सब लोग रात के उसमें आ गए अब हैं, अब हो गई ये रात, सोया जाए हैं, नींद में आ गए हैं सब लोग। चलिए, तो बिल्कुल ठीक 123 आर्टिकल के अनुसार राष्ट्रपति अध्यादेश ला सकता है और अनुच्छेद 213 के अनुसार राज्यपाल भी अध्यादेश ला सकता है। तो ये दोनों आपको याद रहने चाहिए, इंपॉर्टेंट थे, ठीक है। किसी भी समय उस अध्यादेश को वापस भी ले सकते हैं, ठीक है।
चलिए आगे चलते हैं। किंतु वे सभा भंग होने या स्थगित पर किसी अध्यादेश को प्रख्यापित नहीं कर सकते हैं, ठीक है। इसके अतिरिक्त राष्ट्रपति के पूर्वानुमति के बिना ऐसे किसी अध्यादेश को प्रख्यापित नहीं किया जा सकता। तो राष्ट्रपति का अनुमोदन लेना इन सब चीजों में बहुत जरूरी है अध्यादेश को प्रख्यापित करने के लिए। अब कुछ एक और चीज है जो इतनी ज्यादा खास नहीं है, लेकिन इसको समझ लीजिए कि संघीय क्षेत्रों, संघ शासित प्रदेशों के लिए सलाहकार समितियां होती हैं। इसको थोड़ा सा मैं जल्दी फास्ट फॉरवर्ड करूंगा क्योंकि इतना खास ज्यादा काम का है नहीं, लेकिन आपको सिर्फ समझने भरने के लिए पढ़ लेना है बस कि भारत सरकार कार्यवाही आवंटन नियमावली 1961 के अंतर्गत गृह मंत्रालय संघीय क्षेत्रों में विधायन, वित्त एवं बजट सेवाएं तथा उपराज्यपाल एवं प्रशासकों की नियुक्ति से संबंधित सभी मामलों के लिए नोडल एजेंसी है। बेसिकली होम मिनिस्ट्री के अंडर में ही सारा का सारा शासन प्रशासन होता है। होम मिनिस्ट्री ही इन सब चीजों को देखती है, होम मिनिस्ट्री के ही अंडर में होती है, नोडल एजेंसी वो रहती है। सभी छह संघीय क्षेत्रों, यहां पर छहों लिखा है, अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, दमन दीव, दादर नागर हवेली, लक्षद्वीप और लद्दाख। तो इसको पांच कर लीजिए, इसको करेक्ट कर लीजिए क्योंकि ये अपडेटेड नहीं है। सभी पांच इसको कर लेना है, पांच बुक के अंदर करेक्ट कर लेना है। पांच ऐसे संघ शासित क्षेत्र जहां पर विधायिका नहीं है, वहां पर गृह मंत्री सलाहकार समिति या प्रशासक सलाहकार समिति, वो उसका फोरम फोरम होते हैं, ठीक है। तो गृह मंत्री सलाहकार समिति देखना है। एचएमएसी की बैठक अध्यक्षता, बैठक की अध्यक्षता जो है केंद्रीय गृह मंत्री करते हैं और एएसी की बैठक की अध्यक्षता उस क्षेत्र के प्रशासक करते हैं। संसद तथा स्थानीय निकायों के सदस्य इन समितियों के सदस्य होते हैं। समिति संघीय क्षेत्रों के सामाजिक आर्थिक विकास से जुड़े सामान्य मुद्दों पर विचार विमर्श करती है। इतना सा था, ज्यादा नहीं था, इंपॉर्टेंट ये है, इसको समझ लीजिए। ये इसी एक टेबल के अंदर आपको सारी की सारी चीजें देखने को मिल जाएंगी, जितने भी हमारे देश दोस्त हैं। अब बाद में कुछ और लोगों ने भी आंसर दिए तो उनके नाम शायद मैं नहीं ले पाया क्योंकि उन लोगों ने बाद में आंसर दिया देखते हुए, तो मैं एक बार बोल देता हूं, नहीं तो वो भी नाराज हो जाएंगे कि सर रात में हमने आंसर दिया, आपने हमारा नाम नहीं लिया, है ना। जैसे कैडेट ने दिया, गलत आंसर दिया, लेकिन आंसर दिया। आरती सी प्रभाकर मंडल, उन्होंने भी आदेश दिया। छात्र ने छात्र ने भी आंसर दिया लेकिन गलत दिया, एक सही है एक गलत है, ठीक है। और मोहम्मद साबान, उन्होंने भी आंसर दिया। चलिए, इन लोगों ने आंसर दिया, जिन जिन ने आंसर दिया था सवाल का उनका हमने नाम ले दिया, बाकी सबका भी बाद में लेंगे। अभी थोड़ा सा टाइटल टेबल देख लेते हैं, इसमें भी एक करेक्शन है, करेक्शन कर लेना है कि कौन कौन से केंद्र शासित प्रदेश हैं। तो जो दादर नागर हवेली और दमन दीव के आगे तीन और चार लिखा है ना, इसको काट दीजिए आप सभी लोग, तीन और चार को काट करके इसको केवल तीन कर लीजिए, क्योंकि ये दोनों अब एक ही केंद्र शासित प्रदेश हैं, ठीक है, दोनों एक ही केंद्र शासित प्रदेश हैं ये।
दो नहीं रह गए। इनका हाई कोर्ट भी लिखा है, कौन से हाई कोर्ट के अंतर्गत आते हैं, जैसे अंडमान निकोबार, चंडीगढ़, ठीक है, दिल्ली, पुडुचेरी। और इनको अगर हम देखें तो ये काट लीजिए, इसकी संख्या थोड़ी सी चेंज कर लीजिएगा, इसको दिल्ली को चार कर लेना है, लक्षद्वीप को पांच, पुडुचेरी को छह, जम्मू कश्मीर को सात और लद्दाख को आठ, ठीक है, ये आपको याद रखना है। कार्यपालिका देखोगे तो जहां पर भी तीन लिखे हुए हैं, उपराज्यपाल, मुख्यमंत्री, मंत्रिपरिषद, वो वो है जहां पर विधानसभा है, जहां पर विधानसभा नहीं है वहां पर केवल एक ही कार्यपालिका के रूप में जाना जाता है, जो है उपराज्यपाल या प्रशासक। पंजाब के मामले में आप देखोगे सेम जो मैंने बताया था कि पंजाब का राज्यपाल चंडीगढ़ का भी प्रशासक होता है, और दादर नागर हवेली, दमन एवं दीव, इसमें लिखा है कि इन दोनों का प्रशासक होता है। तो ये दोनों अब एक ही हो गए हैं, तो इस मामले का ध्यान रखना, ये दोनों एक ही हो गए हैं तो दोनों का एक प्रशासक होगा। लक्षद्वीप जो है उसका भी अपना एक अलग प्रशासक यहां पर रहता है। केंद्र शासित प्रदेशों में अगर हम बात करते हैं, राज्य और केंद्र शासित प्रदेश के बीच जो संबंध है, तुलना है, कंपैरिजन है, वो कंपैरिजन भी देख लीजिए, ठीक है। राष्ट्रपति के ही एजेंट होते हैं सभी लोग। प्रशासन में भूमिका मदद जो है वो गृह मंत्रालय करता है, क्योंकि मिनिस्ट्री जो है वो उसी के पास है ना, लोग कार्मिक वही है, लेकिन वो एजेंट प्रतिनिधि तो जो है वो करते हैं किसका, राष्ट्रपति यानी कि केंद्र सरकार का। और गृह मंत्रालय किसके अधीन काम करते हैं, केंद्र सरकार के अधीन काम करता है। तुलना देख लीजिए राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों में। राज्य में आप देखोगे केंद्र और राज्यों का, तो केंद्र के साथ संघीय संबंध है, शक्तियों का बंटवारा होता है। केंद्र शासित प्रदेश इस तरीके से शक्तियों का बंटवारा करते नहीं है, कोई अलग सूची नहीं है, है ना। तो यहां पर शक्तियों का बंटवारा है, ये सीधे तौर पर केंद्र के प्रशासन में होते हैं। राज्यों के पास फ्रीडम है, स्वायत्तता है, बहुत सारे मामले। स्वायत्तता का मतलब ये नहीं कि वो देश से अलग हो सकते हैं, स्वायत्तता मतलब अपना शासन व्यवस्था चलाने उसको लेकर के। केंद्र शासित प्रदेशों में कोई स्वायत्तता नहीं है, ठीक है। प्रशासनिक व्यवस्था एक जैसी है पूरे केंद्र राज्यों की, लेकिन केंद्र शासित प्रदेशों में देखोगे प्रशासनिक व्यवस्था एक जैसी नहीं है, क्योंकि कहीं पर उपराज्यपाल होगा, कहीं पर प्रशासक होगा, ठीक है, इस तरीके से व्यवस्था है। लेकिन राज्यों में हर जगह वहां का प्रमुख जो है वो राज्यपाल ही रहता है। राज्यपाल जो है वो कार्यपालिका का प्रमुख उधर होता है, यहां पर कार्यपालिका का प्रमुख उसको अलग अलग नाम से जानते हैं, जैसे उपराज्यपाल, मुख्य आयुक्त या प्रशासक, ठीक। संवैधानिक प्रमुख राज्य का राज्यपाल होता है, और केंद्र शासित प्रदेश में राष्ट्रपति ही प्रमुख भूमिका निभाता है। जो प्रशासक है वो राष्ट्रपति के एजेंट के लिए काम करते हैं, ठीक। वही संसद की विधि जो है, केंद्र शासित प्रदेश में संसद किसी भी विषय पर कानून बना सकती है, राज्यों में केवल पांच ही अपवादजनक परिस्थितियां उन पर वो कर सकती है, बाकियों पर नहीं कर सकती है। आर्टिकल अगर आप देखना चाहते हो तो यहां पर आर्टिकल 39 ए ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, 239 ए, इसको आप देख सकते हैं, ठीक है।
239 ए और 239 ए ए, ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है बस, बाकी आप इसको स्किप कर सकते हैं। आर्टिकल 241 ये भी आप चेक कर सकते हैं, बस इतना ही है आपका। तो ये चैप्टर इतना ही था, ये खत्म हो गया, ठीक है। तो पूरी क्लास में अपने पास अभी तक कोई डिसलाइकर नहीं था, लेकिन अभी अभी आगे रात सुबह सुबह उठते हैं ना, दुश्मन जलने वाले काफी लोग हैं। चिंता मत करो, तुम्हारी जलन कुछ नहीं करने वाली, ठीक है, कुछ होगा नहीं। प्यार करने वाले भी बहुत है ना दोस्त, आप लोगों को सब कुछ है। तो आप लोग जवाब देना है इन लोगों को जो भी इस तरीके के करते हैं, वो ऐसे ही उनकी माइंड माइंड सेट है, तो ज़िंदगी में उनको कुछ हासिल होता नहीं, फ्रस्ट्रेटेड रहते हैं लाइफ से, कहाँ निकाले फ्रस्ट्रेशन, तो आते हैं फिर लाइव में डिसलाइक करके कि अच्छा चलो डिसलाइक, अब शांति मिली आत्मा को। देखना रहेगा क्लास में बने रहेंगे सब कुछ, लेकिन नहीं लाइक नहीं डिसलाइक करना होता है, ठीक है। चलिए, तो क्लास आज की अपनी यहाँ पर होती है। आप में से कोई भी दोस्त अगर अनअकैडमी का कोर्स लेना चाहते हैं तो L Y L I V E इस कोड के साथ ज्वाइन कीजिएगा, ये रेफरल कोड है, इसको याद कीजिएगा। अनअकैडमी का जब भी कोर्स लें तो एल वाई लाइव कोड ही लगाइए, आपकी सफलता का कोड है, क्योंकि इससे आपको फीस में डिस्काउंट मिलेगा और हमारी पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी। और ये ध्यान रखिए, मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली ही गाइड करता हूं, one on one regular direct सीधा संपर्क रहेगा मेरे से, कभी भी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी लाइफ में। और पर्सनल डिटेल्स मेरी आपको मिल जाएंगी मेरे टेलीग्राम चैनल पर, उससे ज्वाइन कर लीजिए। तो रेफरल कोड याद रखना है एल वाई लाइव, क्योंकि मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली गाइड करता हूं। तो अनअकैडमी का कोर्स जब ज्वाइन करें तो एल वाई लाइव लगा करके लीजिए, ताकि आपको कम से कम एक शिक्षक का मार्गदर्शन लगातार मिलता रहे, आप बातचीत करते रहें। मैनेजर असिस्टेंट के माध्यम से मेरे को नहीं लगता कि आपकी गाइडेंस हो सकती है, ठीक है। तो आप कभी भी एडमिशन लें, चाहे लोन के माध्यम से लें, किसी भी मीडियम से लें, तो एडमिशन लेते टाइम कोड बोल देना कि एल वाई लाइव कोड ही लगाना है। काफी लोग आपको बोलेंगे कि इस कोड से नहीं हो सकता, दूसरे से होगा, तो वो, वो सभी लगता है, ऐसा कुछ नहीं है। बोलना है कि एल वाई लाइव ही लेना है, उसी से ही लगाना है, तो वो आपका हो जाएगा, ऐसा कुछ नहीं है कि नहीं होगा। तो रेफरल कोड हमेशा याद रखना है, एल वाई लाइव सफलता का कोड, डिस्काउंट भी मिलेगा, पर्सनल गाइडेंस भी मिलेगी, एग्जाम पास होने तक गाइड करते रहेंगे, ठीक है। लाइक शेयर करते हुए चले जाना। और क्लास की टाइमिंग जो है हमारी दो टाइमिंग है, एक एक बजे दिन में होती है बाइलिंगुअल, एक नौ बजे रात में होती है हिंदी माध्यम की। और अभी आज आपके लिए एक एक्सेप्शन लेकर के आए थे कि चलो रात में एक सवा एक बजे भी क्लास करके देखते हैं कि हमारे कितने दोस्त जागृत हैं यहाँ पर, जिंदा हैं कि नहीं, कुछ आते हैं कि नहीं।
तो उसको ट्राई किया। अगर व्यूज़ वगैरह अच्छे से आते हैं और चीज़ें अच्छे से होती है तो रात में भी आपके लिए रेगुलर क्लासेस कुछ ना कुछ मैं आपके लिए ले करके आता रहूँगा। और ये session दोबारा से मैंने पढ़ाया है, रीज़न ये है कि ये प्राइवेट हो गया था कुछ रीज़न के कारण, तो मैंने आपको दोबारा से करा दिया है। जितने भी session, जितनी भी क्लासेस जो बहुत सारी प्राइवेट हो गई वो दोबारा से मैं आपको करा दूंगा, उसकी चिंता नहीं करना है। आप बस लगातार क्लासेस करिए, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, अनअकैडमी का टेलीग्राम चैनल है unacademy lalit yadav की पाठशाला, आपको वहां पर हमारी सारी की सारी चीज़ें मिल जाएंगी, पर्सनल डिटेल, क्लास का नोटिफिकेशन, सब कुछ आपको वहां पर मिल जाएगा। ठीक है। एक बजे दिन में होती है, सुबह मोर आफ्टरनून में होती है, दोपहर में बाइलिंगुअल होती है। आज रात में भी एक बजे क्लास ली, तो देखते हैं क्या होता है। आप लोग लाइव शेयर करते रहेंगे तो आपको पढ़ाते रहेंगे। पीएसआईआर का बैच अभी देखते हैं कि क्या हिसाब किताब बनता है। अभी थोड़ा सा मामला फंसा हुआ है कि वो पेड कोर्स में कराएं कि फ्री में कराएं। मैं चाहता हूं कि फ्री में हो जाए, लेकिन देखते हैं कि पेड में आएगा कि फ्री में आएगा, वो अपडेट कर दिया जाएगा आपको। लेकिन लोक प्रशासन शुरू हो रहा है, ठीक है, स्पेशल क्लासेस में फ्री में ही मैं करवाऊंगा लोक प्रशासन, जल्दी शुरू हो जाएगा हफ्ते भर के अंदर। और ये देख लेना है, जो पीएसआईआर ऑप्शनल वाले laxmikanth की क्लास देखना आपके लिए मैंडेटरी है, क्योंकि जो इंडियन गवर्नमेंट एंड पॉलिटिक्स का एरिया, भारतीय शासन एवं राजनीति, वो सारा का सारा एरिया यहीं से ही कवर होगा, क्योंकि मैं बहुत डिटेल में एक्सप्लेन करता हुआ जा रहा हूं आपको, तो ये आपको देखना है, ये आपके लिए काम करेगा, ठीक है। नहीं, मैं पॉलिटिकल साइंस और पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन दो ऑप्शनल में पढ़ाता हूँ, सोशियोलॉजी भी पढ़ाते हैं, लेकिन उसके लिए समय नहीं मिल पा रहा है कि शुरू करें, समय की बड़ी किल्लत है, लिमिटेशंस होती है, क्षमताएं हैं, क्योंकि आप लोगों की क्लास के बाद मेरे को अपने एनजीओ में भी क्लास, जो मेरे बच्चे हैं एनजीओ में ढाई सौ से भी ज़्यादा हैं, अभी तो फिलहाल तीन सौ के करीब हो गए हैं, जो स्लम्स में रहते हैं यहाँ पर, तो उनको भी मेरे को दिन में दो से तीन घंटे का समय देना होता है क्लासेस के थ्रू। अभी कोरोना काल में वीडियो कॉल पर ही बातचीत कर रहे थे, लेकिन अब फिर से फिजिकली उनके पास जाना स्टार्ट किया है, तो उनको भी गाइड करना जरूरी है, क्योंकि वो उनकी पूरी ज़िंदगी यहीं पर मेरे पर ही निर्भर है। अगर मैं उनको टाइम नहीं दूंगा तो वो मतलब बहुत गड़बड़ चीज़ें हैं, वो, वो मार्गदर्शन उनके लिए है नहीं अवेलेबल, है ना। तो उनके लिए भी मेरे को रिस्पॉन्सिबिलिटी थोड़ा सा निभानी है, तो समय की थोड़ी सी किल्लत होती है, लेकिन जल्दी ही आपके लिए सारी चीज़ें करेंगे। polity ऑलमोस्ट खत्म होने वाली है हमारी, हम laxmikanth की हिंदी मीडियम की चौहत्तर चैप्टर मैं कर चुका हूँ, केवल छः चैप्टर बचे हैं।
कोशिश ये रहेगी कि इसी महीने, अगस्त के महीने में ही सारे के सारे बचे हुए चैप्टर्स भी मैं कंप्लीट करा दूं, क्योंकि अब ज़्यादा बड़े चैप्टर्स नहीं है, एक एक क्लास लूँगा, नौ दस क्लास लेंगे उसमें ख़त्म हो जाएगा। और फिर उसके बाद आपके लिए कंप्लीट रिवीजन की क्लास लूंगा दस घंटे की, केवल प्री से पहले, और उस दस घंटे की क्लास में पूरी laxmikanth खत्म कर देंगे, मेन मेन इंपॉर्टेंट चीजों के साथ। नॉन स्टॉप एक ही क्लास होगी, धमाकेदार क्लास होगी, केवल रिवीजन, केवल फैक्चुअल चीजों के ऊपर, वो आपके लिए लेकर के आएंगे। तो चीजें बहुत हैं जो मैं आपके लिए करने वाला हूं, आप बस लाइक शेयर करते हुए हमारी थोड़ी मदद करते रहे, ठीक है। लाइक शेयर करते हुए आ जाइएगा। चलिए, तो आप सबसे मिलते हैं अब एक बजे वाली क्लास में। तब तक आप इस कोड को याद करिए, एल वाई लाइव कोड, आपकी सफलता का कोड, भूल ना जाना इसको, अप्लाई करते चले जाना है। ये वही कोड है जो आपको मेहनत करवा देगा। मैं अपने सारे स्टूडेंट से करवा देता हूं मेहनत, तो आपको मेहनत करवा दूंगा, ये मैं श्योरिटी देता हूं। शॉर्टकट मेरे पास नहीं है और शॉर्टकट से कोई सफलता मिलेगी भी नहीं, किसी को नहीं मिली आज तक, मेहनत से मिलती है। ईमानदारी से मेहनत मैं करवा दूंगा। अगर करना चाहते हो तो अनअकैडमी का कोर्स ज्वाइन करते समय ये कोड लगा देना, आपको मेहनत कराने की जिम्मेदारी मेरी। चलिए, तो आपसे मिलते हैं अगली क्लास में एक बजे। तब तक आप सभी को मेरी तरफ से जय हिंद, जय भारत, let's crack it.